हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग plant kingdom के थर्ड लेक्चर से। हमने ऑलरेडी अपने लेक्चर वन में और टू में algae और ब्रायोफाइट को कंप्लीट कर लिया है। वहां पर मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म इंट्रोड्यूस करी थी, that was gametophyte and sporophyte. उसकी अंडरस्टैंडिंग को आगे लेकर जाएंगे कि कैसे अब pteridophyte में मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट हो गई, इस बात को समझेंगे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म जो है सीड हैबिट, जो बच्चों को परेशान करती है, उन्हें समझ नहीं आता ये रिलेट कैसे करना है, और इसको हम रिलेट करेंगे हेट्रोस्पोरी से। इंपॉर्टेंट लेक्चर है पूरे plant kingdom चैप्टर का, क्योंकि ये एक बैकग्राउंड क्रिएट करेगा आपको आगे आने वाले चैप्टर क्लास ट्वेल्थ के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट के लिए, और भी बहुत सारे जो, अ, टॉपिक्स हैं उनमें ये क्लियरिटी लाएगा। तो मैं इसमें स्टार्ट करता हूँ सबसे पहले pteridophyte को पढ़ाना, और हमारा एक सीक्वेंस वही चलेगा बेटा, जैसे कि हम लोग हैबिटाट कहाँ होता है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसका न्यूट्रिशन क्या है, और हम देखेंगे कि कैसे उनमें रिप्रोडक्शन होती है। तो अभी क्या करेंगे हम लोग, न्यूट्रिशन वाला टॉपिक नहीं पढ़ते हैं क्योंकि पूरे plant kingdom में एक ही टाइप का न्यूट्रिशन है, that is basically हमारे पास, अ, फोटोसिंथेसिस, तो ऑक्सीजनिक वाली। तो हम क्या करेंगे बेटा, अब सिंपल, अ, स्ट्रक-, हैबिटाट, स्ट्रक्चर और रिप्रोडक्शन, इसके अराउंड टॉपिक्स को रखेंगे, अ, pteridophyte और जिम्नोस्पर्म में। रिप्रोडक्शन में भी हमारे पास एसेक्सुअल के कम चांसेस हैं, तो हम लोग उनको बेसिकली अराउंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं, अ, फर्स्ट, अ, टॉपिक से, that is pteridophyte, उसके स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे। ठीक है, तो हमारे पास बेटा, हमारे पास, अ, pteridophyte जो है उसके स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे। ठीक है, क्लियर। मैं, अ, स्ट्रक्चर, अ, से पहले उसके हैबिटाट की जो डिटेल आपको बता रहा हूँ वो ध्यान से सुनिए, और मैं बेसिकली चाह रहा हूँ कि आप इसको रिलेट करें ब्रायोफाइट से। आप जब pteridophyte को, अ, ब्रायोफाइट से रिलेट करेंगे तो दोनों में शेडी प्लेस गिवन है, लेकिन, अ, pteridophyte में दे रखा है कूल एंड शेडी प्लेस, और ब्रायोफाइट में आपके पास गिवन है डैम्प एंड शेडी प्लेस, है ना। तो सॉरी, अ, कूल की जगह ह्यूमिड लिखा हुआ है। अगर आप ब्रायोफाइट के हैबिटाट में जाएंगे तो वहां आपके पास क्या लिखा हुआ है, ह्यूमिड लिखा हुआ है। तो एक ये डिफरेंस आपको समझना है। कुछ इनमें से ग्रो कर सकते हैं सैंडी सॉइल में, ग्रो इन सैंडी सॉइल, है ना। कुछ हमारे पास सैंडी सॉइल में ग्रो कर सकते हैं। तो आप समझ लीजिए कि ये इसका हैबिटाट है, ये इसका क्या है, हैबिटाट हो गया। अब नेक्स्ट चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके स्ट्रक्चर के बारे में समझना। अब मैं आपको ये कहूंगा बेटा, pteridophyte जो थे हमारे पास पहले, अ, टेरेस्ट्रियल प्लांट थे, जो प्रॉपरली हमारे पास किस पे आए, लैंड पर आए, प्रॉपरली लैंड पर आए। फर्स्ट टेरेस्ट्रियल प्लांट थे क्योंकि उनके अंदर first time vascular bundle develop हुआ। तो हम यहाँ पर स्ट्रक्चर में सबसे पहला पॉइंट ये लिखेंगे कि मेन स्टेज या main plant body is sporophyte. Is हमारे पास बेसिकली क्या है बेटा, स्पोरोफाइट है। मतलब pteridophyte के जो प्लांट हैं वो कौन सी स्टेज है, जैसे हमने कहा था हर एक प्लांट में हमारे पास दो स्टेज होती है, एक गैमेटोफाइट होती है, एक स्पोरोफाइट होती है। तो algae और ब्रायोफाइट में मेन स्टेज गैमेटोफाइट थी, pteridophyte में मेन स्टेज स्पोरोफाइट थी। ये मेन स्टेज हम कैसे डिसाइड करते हैं? फॉर एग्जाम्पल कोई प्लांट सिक्स, सिक्स मंथ की लाइफ साइकिल है। What is meaning of life cycle? Seed से प्लांट बने, दोबारा प्लांट बने, that is life cycle for angiosperm. किसी भी प्लांट की लाइफ साइकिल, चाहे मैं pteridophyte की बात करूं, चाहे मैं ब्रायोफाइट की बात करूं, लाइफ साइकिल कंप्लीट होने में मान लीजिए अगर सिक्स मंथ लगते हैं, तो अगर मैक्सिमम टाइम के लिए, मैक्सिमम टाइम के लिए हमारे पास हैप्लॉइड और डिप्लॉइड में से कौन सी स्टेज प्रेजेंट थी, मींस हैप्लॉइड मतलब गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट में से कौन सी स्टेज प्रेजेंट थी, उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं कि मेन प्लांट बॉडी क्या होगी। Pteridophyte में मेन प्लांट बॉडी या हम बात करते हैं डोमिनेंट स्टेज स्पोरोफाइट होती है। क्या होती है हमारे पास? स्पोरोफाइट। तो हम ये लिखते हैं बेटा मेन प्लांट बॉडी या डोमिनेंट स्टेज हमारे पास क्या है? स्पोरोफाइट है ना। तो इसका मतलब अगर मैं ये स्पोरोफाइट लिखता हूं तो मैं लिखूंगा टेरिडोफाइट्स आर डिप्लॉइड प्लांट, क्योंकि उसी के थ्रू डिसाइड करते हैं प्लांट हैप्लॉइड है कि डिप्लॉइड है। मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुन के उसको एनालाइज करो। मैंने क्या बोला? मैंने बोला algae और ब्रायोफाइट में मेन प्लांट बॉडी या मेन स्टेज या डोमिनेंट स्टेज गैमेटोफाइट थी। गैमेटोफाइट स्टेज हमारे पास हैप्लॉइड होती है। मैं जो बात बोल रहा हूं उसको मैं लिख भी रहा हूं ताकि आपको क्लियरिटी रहे। मैंने ये बोला बेटा आपको कि जो algae है और ब्रायोफाइट है, इनमें मेरे पास मेन स्टेज, मेन स्टेज या हम कहेंगे डोमिनेंट स्टेज जो थी वो हमारे पास क्या थी बेटा, वो हमारे पास थी मेन स्टेज जो हमारे पास थी वो गैमेटोफाइट थी। तो इस वजह से ये हैप्लॉइड प्लांट थे। ये हमारे पास कैसे प्लांट थे बेटा, ये हैप्लॉइड प्लांट थे, ये हैप्लॉइड प्लांट थे। लेकिन, लेकिन ध्यान से सुने बेटा, ध्यान से सुने, pteridophyte में और आगे आने वाले ग्रुप में, pteridophyte और जिम्नोस्पर्म में, ध्यान से सुने, pteridophyte, जिम्नोस्पर्म और हम लिख सकते हैं एंजियोस्पर्म, है ना। ये तीन ग्रुप लिख दिए मैंने। इन तीनों ग्रुप में हमारे पास, अ, मेन स्टेज मतलब ज्यादा समय के लिए पूरी लाइफ साइकिल में से डोमिनेंट स्टेज हमारे पास क्या है, डोमिनेंट स्टेज हमारे पास स्पोरोफाइट है। इसका मतलब हमें ये समझ आना चाहिए कि ये कैसे प्लांट हैं, ये डिप्लॉइड प्लांट हैं। ये कैसे प्लांट है, डिप्लॉइड प्लांट है, है ना। तो मेन स्टेज हमारे पास क्या है, स्पोरोफाइट है, और इसलिए हम कहेंगे कि ये डिप्लॉइड प्लांट है। ध्यान से सुने बेटा, ये डिप्लॉइड प्लांट है। तो हमारे पास ये दो ग्रुप हैप्लॉइड प्लांट है और ये डिप्लॉइड प्लांट है। तो अभी जस्ट हमने बोला कि Pteridophyte में मेन स्टेज स्पोरोफाइट है और ये डिप्लॉइड प्लांट है। दूसरा हम ये कह रहे हैं बेटा, आप देख सकते हैं इनमें मेरे पास प्रॉपरली ट्रू रूट स्टेम, हम कहेंगे true root stem and leaf वो प्रेजेंट है। अगर आपको याद हो मैंने ब्रायोफाइट के लिए बोला था उनके अंदर ट्रू रूट स्टेम लीफ नहीं होता। देखिए याद करिए, algae का स्ट्रक्चर थैलॉइड, थैलस है, थैलस समझ में आ रहा है, वेल डिफरेंशिएटेड नहीं है। ब्रायोफाइट में डिफरेंशिएशन थोड़ी सी बड़ी थी, लेकिन वो इतनी ज्यादा नहीं हुई थी कि well differentiated root stem leaf structure बन सके। बातों को बहुत ध्यान से एनालाइज किया करो। नेक्स्ट मैं कह रहा हूं कि Pteridophyte पहले ऐसे प्लांट थे जिनमें हमारे पास root stem leaf well developed, जिसे हम कहेंगे true root stem leaf present है। और फर्स्ट टाइम हम कह रहे हैं बेटा यहां पर फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल, हम कहेंगे फर्स्ट टाइम इन एवोल्यूशन हमारे पास, आ, ये इन एवोल्यूशन वास्कुलर बंडल आए हैं। वास्कुलर बंडल का मतलब ये हुआ कि मेरे पास, मेरे पास जाइलम फ्लोएम आए हैं, है ना, जाइलम फ्लोएम आए हैं। इसकी एक सिग्निफिकेंस है बेटा, इसकी एक सिग्निफिकेंस है। देखो ध्यान से सुनो, अगर मान लो मैं आपसे कहता हूं कि, अ, जो ब्रायोफाइट थे, ब्रायोफाइट थे उनमें वास्कुलर बंडल नहीं था, तो वो ज्यादातर कोशिश करते थे ऐसे ग्रो करने की, इस तरीके से। मैं बात कर रहा हूं ब्रायोफाइट की, है ना, ब्रायोफाइट की। लेकिन Pteridophyte में वास्कुलर बंडल आने की वजह से they can grow like this, क्योंकि उसमें रूट में से जाइलम और फ्लोएम के थ्रू आप चीजें मूव कर सकते हैं। तो Pteridophyte में वास्कुलर बंडल आने की वजह से due to vascular bundle they can grow like this, है ना। इसी के बाद हमारे पास ट्रीज वगैरह, हर्ब्स, श्रब्स, इनका कॉन्सेप्ट बनता है, क्योंकि ब्रायोफाइट के पास ऑप्शन नहीं है, they have to grow like this. और अगर वो सीधा ग्रो भी करेंगे तो ज्यादा हाइट नहीं हो सकती, क्योंकि पानी ऊपर चढ़ाने के लिए मेरे पास कोई वास्कुलर बंडल नहीं है। लेकिन, अ, हमने ये देखा बेटा कि जो pteridophyte आए उन pteridophyte में मेरे पास ऐसा, मतलब वो स्ट्रेट ऊपर ग्रो कर सकते हैं क्योंकि वास्कुलर बंडल फर्स्ट टाइम आए हैं। और हमने कहा भी था राइजोइड्स जो हैं, राइजोइड्स उसके सरफेस पर होते हैं, ऐसे पानी एब्जॉर्ब करते हैं। राइजोइड्स रूट तो है नहीं, डीप जाएगी नहीं, अगर डीप जाएगी नहीं तो सरफेस से पानी लेगी, और सरफेस से पानी कहाँ प्रेजेंट होता है? सिर्फ रेनी सीजन में या वाटर बॉडी के पास। इसीलिए ब्रायोफाइट या तो शेड में मिलते हैं जहां मॉइस्चर ज्यादा बना रहता था, या वो कहां मिलते थे? रेनी सीजन में मिलेंगे, या वो मिलेंगे वाटर बॉडी के पास। अब pteridophyte जो हैं वो बेटा रूट डेवलप हो गई है और वो अब ऐसे ग्रो कर सकते हैं। तो इनमें हमारे पास हर्ब और श्रब जैसे प्लांट pteridophyte में मिल जाएंगे। इतनी चीज समझ आ रही है? तो हमने कहा है बेटा फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल आया है किसमें? pteridophyte में, ठीक है। तो हमने कहा है कि मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है और स्पोरोफाइट के अब तीन पार्ट रहेंगे, एक रहेगा रूट, एक रहेगा स्टेम और एक रहेगा लीफ। और ये सारे ट्रू हैं। ट्रू का मतलब हमारे पास इनमें वास्कुलर बंडल है। ये चीज समझ आ रही है? इनमें क्या प्रेजेंट है बेटा? वास्कुलर बंडल हमारे पास प्रेजेंट है। ये चीज समझो ध्यान से, वास्कुलर बंडल हमारे पास प्रेजेंट है। अब हम एक चीज और देख सकते हैं बेटा यहाँ पे, एक चीज और देख सकते हैं यहाँ पे, वो ये है, ध्यान से सुनेंगे, वो ये है कि जब हम बात करते हैं स्पोरोफाइट की तो याद करिए आपने ब्रायोफाइट में जब स्पोरोफाइट पढ़ा था तो आपने कैसे पढ़ा था बेटा? जिन्होंने लास्ट लेक्चर नहीं देखा वो देख लेना, उसमें कैप्सूल होता था जिसमें स्पोर बनते थे। मैं बात कर रहा हूं ब्रायोफाइट की, है ना, क्योंकि what is meaning of sporophyte? एक ऐसी स्टेज जो स्पोर बनाएगी। तो मैंने कहा कि जो जो pteridophyte के प्लांट्स हैं वो स्पोरोफाइट स्टेज है जिसमें रूट स्टेम लीफ प्रेजेंट है और इनमें से किसी पर भी मेरे पास स्पोर्स बनने का अरेंजमेंट होना चाहिए। स्पोर्स बनने का क्या होना चाहिए? अरेंजमेंट होना चाहिए। तो वो स्पोर्स एक स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर्स में बनते हैं जिन्हें हम स्पोरेंजिया कहते हैं। मैं रिपीट करूंगा इस बात को कि हमने कहा है pteridophyte में मेन प्लांट बॉडी या मेन स्टेज हमारे पास क्या है? मेन स्टेज है स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट में रूट स्टेम लीफ प्रेजेंट है जो ट्रू है। ट्रू का मतलब उनमें वास्कुलर बंडल होगा। उसकी बाद की बात हम ये कहते हैं किसी चीज को स्पोरोफाइट क्यों कहते हैं? क्योंकि वो स्पोर बनाता है। वो क्या बनाता है? स्पोर बनाता है। तो pteridophyte स्पोर कहां बनाएगा? उनमें लीफ पर एक स्ट्रक्चर बनेंगे जिनके ऊपर हम क्या कहेंगे? स्पोर्स बनेंगे। थोड़ा सा डायग्राम के वाइज जाते हैं हम लोग और इस स्ट्रक्चर को प्रॉपरली आपको दिखाते हैं, आपको समझ आएगी ये बात। जैसे कि मैं क्या कर रहा हूं बेटा, मैं एक प्लांट बना रहा हूं, ध्यान से देखेंगे। ये मैंने एक फर्न बना दिया ऐसे, है ना, इस तरीके से मैंने एक प्लांट बनाया है pteridophyte में, है ना, उनको हमने फर्न बोला है, है ना, उनको हमने क्या बोला है, फर्न। ये उसकी लीफ थी, ये स्टेम है और ये उसकी रूट है। चलिए ये, अ, स्टेम मान लेते हैं, उतनी डेवलप नहीं करी, रूट है, और ये इसकी क्या है बेटा, लीफ है। यहाँ पर ये हम इसकी लीफ दिखा रहे हैं ऐसे, ये लीफ है, है ना, इस तरीके से हम इसकी लीफ दिखा रहे हैं। तो अगर मैं इसको, अ, नेम करूं तो this is leaf, this one is stem and root. They all are diploid because they are part of sporophyte. याद रहेगी बात, they are part of sporophyte. तो ये सारे हमारे पास क्या होंगे, डिप्लॉइड होंगे, है ना, क्योंकि यही मेन स्टेज है। और हमने कहा है कि true root stem leaf present होगा। तो हम यहां पर ये समझ रहे हैं स्पोरोफाइट का मतलब ये है इन्हें स्पोर बनाना चाहिए। इन्हें क्या बनाना चाहिए, स्पोर बनाना चाहिए। अब स्पोर कहां बनाऊं, रूट पे बनाऊं, स्टेम पे बनाऊं, लीफ पे बनाऊं? समझो इस चीज को, रूट पे बनाऊं, स्टेम पे, लीफ पे, किस पे बनाऊं? तो होता ये है बेटा, होता ये है pteridophyte में एक स्पेशल टाइप की लीव्स बनती हैं। ये लीफ का नाम होता है स्पोरोफिल। इन स्पोरोफिल के लोअर सरफेस पे मेरे पास इस तरीके से स्ट्रक्चर्स बनते हैं जिन्हें मैं स्पोरेंजिया कहता हूं। रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे। हम यहां पर ये कह रहे हैं बेटा कि ये पूरा स्ट्रक्चर स्पोरोफाइट है, यहां पर कहीं ना कहीं स्पोर्स बनने चाहिए, स्पोर्स बनने चाहिए। जैसे कि मैंने क्या किया था algae के केस में, याद रखेंगे, कुछ ने पूछा algae में स्पोरोफाइट है कि नहीं, मैंने कहा होगा क्योंकि जाइगोट में मियोसिस हो रही है, वही स्पोरोफाइट है। algae के केस में जाइगोट मेरा, जाइगोट ही स्पोरोफाइट था क्योंकि उसमें मियोसिस हो रही थी। ब्रायोफाइट का अगर आप डायग्राम याद करो तो ब्रायोफाइट में फुट सीटा कैप्सूल वाला स्ट्रक्चर स्पोरोफाइट था, उसमें कैप्सूल में मियोसिस हो रही थी। उसमें किसमें मियोसिस हो रही थी, कैप्सूल में मियोसिस हो रही थी। यहां पर क्या होगा बेटा, एक स्पेशल लीफ बनेगी स्पोरोफिल, उस पर एक स्ट्रक्चर डेवलप होगा। तो हम लिखेंगे एक स्पेशल लीफ है, special leaf present on sporophyte, that special leaf is known as sporophyll. उस स्पेशल लीफ को हम क्या नाम देंगे बेटा, स्पोरोफिल नाम देंगे। और उस पर मेरे पास क्या प्रेजेंट है, स्पोरेंजिया। इस स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर बन गए हमारे पास, तो हम लिखेंगे इनसाइड स्पोरेंजिया, इनसाइड स्पोरेंजिया हमारे पास क्या हुई, मियोसिस हुई, मियोसिस हुई टू फॉर्म स्पोर।
टू फॉर्म स्पोर। समझो इस चीज को, टू फॉर्म स्पोर, स्पोर बनाने के लिए मियोसिस हुई, किसके अंदर? स्पोरेंजिया के अंदर। तो इनसाइड स्पोरेंजिया मियोसिस हुई टू फॉर्म स्पोर। तो ये मैं क्या बता रहा हूं आपको कि अगर आप कंपेयर करो algae और ब्रायोफाइट से, आपको पता चलेगा कि algae में हमारे पास जाइगोट में मियोसिस होती है, ब्रायोफाइट में कैप्सूल में होती है और pteridophyte में एक स्पेशल स्ट्रक्चर बनते हैं जिन्हें हम स्पोरेंजिया कहते हैं, जो लीफ पर बनते हैं क्योंकि स्पोरोफाइट पे बनाना है। तो वो जो स्पोरेंजिया हैं उन स्पोरेंजिया की मियोसिस से स्पोर फॉर्म होंगे। क्लियर है? इतना चीज मुझे लग रहा है आपको, अ, एक समरी आनी चाहिए। मैं रिपीट कर देता हूं, pteridophyte plant पहले ऐसे टेरेस्ट्रियल प्लांट थे जो लैंड पर आए, लैंड पर आए और अब जिनमें हमारे पास वास्कुलर बंडल था। pteridophyte का, अ, जो हैबिटाट है वो हम कह सकते हैं शेड वगैरह होगा, लेकिन कूल प्लेस मेंशन है। ब्रायोफाइट में वहां ह्यूमिड लिखा हुआ है। दूसरी बात, pteridophyte में मेन स्टेज स्पोरोफाइट होती है, स्पोरोफाइट होती है, इसका मतलब they are diploid plant. Clear? उनमें true root stem leaf present होता है और फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल बना है। ट्रू रूट स्टेम लीफ का मतलब ये है। Pteridophyte can grow up to some height, वो कुछ ऊंचाई तक ग्रो कर सकते हैं बिकॉज उनके पास वास्कुलर बंडल है। pteridophyte के कुछ प्लांट्स बहुत ज्यादा मिलते हैं जिन्हें हम फर्न कहते हैं, वो ऐसे दिखेंगे, ध्यान से देखें बेटा, जिन्हें हम फर्न कहते हैं वो ऐसे दिखेंगे। तो हम ये मानते हैं कि pteridophyte को रिप्रेजेंट करते हैं फर्न एंड हॉर्स टेल से। हॉर्स टेल बेटा एक प्लांट है, उसका नाम है जिसे आप इक्विसिटम कहते हो, जिसे आप कहते हो इक्विसिटम। तो फर्न सबसे ज्यादा हमारे पास टेरिडोफाइट्स में नंबर में होते हैं। pteridophyte जैसे एक बड़ा ग्रुप है, उसके अंदर हमारे पास कुछ सब ग्रुप, छोटे ग्रुप हैं, उनमें से फर्न एक ग्रुप है जो बेसिकली हम कह सकते हैं क्लास लेवल पर है, जो बेसिकली क्या होंगे, ज्यादा नंबर में मिलते हैं। तो pteridophyte को हम उन्हीं से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर हो गई बात? ठीक है। तो हमने देखा बेटा, हमने ये देखा कि pteridophyte में स्पोर कहाँ बनेंगे, ये बन गए स्पोर, और स्पोर कैसे हैं, हैप्लॉइड। तो अगर आपसे ये कोई चीज पूछे तो आप कहेंगे कि इन algae मियोसिस कहाँ हो रही है, आप कहेंगे मियोसिस अकर इन जाइगोट। बेटा आप एक चीज समझें, एक अच्छी बढ़िया स्लाइड से ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको समझना, एनसीईआरटी की लाइनें समझना। यहाँ बहुत बढ़िया डायग्राम से ज्यादा आप प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग पे मतलब फोकस करोगे तो आपको समझ आएगी, ये आपको इवन हेल्प करेगा हर तरह के क्वेश्चन बनाने के लिए। इन ब्रायोफाइट मियोसिस कहाँ हुई, मियोसिस अकर इन कहाँ हो रही है, अकर इन कैप्सूल।
और इन किसमें pteridophyte मियोसिस कहां हो रही है? स्पोरेंजिया। मियोसिस अकर इन किसमें? स्पोरेंजिया में हो रही है, स्पोरेंजिया में मियोसिस हो रही है। अब हम क्या पढ़ेंगे, कुछ स्ट्रक्चर पढ़ने वाले हैं कुछ टेरिडोफाइट्स के, है ना, कुछ स्पेसिफिक टेरिडोफाइट्स के हम लोग स्ट्रक्चर के बारे में बेटा डिटेल मतलब प्रॉपरली समझेंगे। देखिए कुछ एक pteridophyte जिनकी मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से देखना बेटा, जिनकी मैं बात कर रहा हूं उनमें हमारे पास एक एग्जाम्पल है ये सिलेजिनेला। ये जो हमारे पास है सिलेजिनेला है, ठीक है। क्या है हमारे पास? सिलेजिनेला। ध्यान से सुने बेटा, हम कुछ नाम पढ़ेंगे, उनमें एक सिलेजिनेला है, ये भी एक pteridophyte है, ठीक है, ये भी pteridophyte है। अब ये जो स्टेज बनी होनी चाहिए क्या होनी चाहिए बेटा हमारे पास? ये होनी चाहिए हमारे पास एक स्पोरोफाइट स्टेज होनी चाहिए ना। अब सिलेजिनेला में हमारे पास छोटी लीफ है, स्मॉल लीफ है। स्मॉल लीफ की वजह से हम उस लीफ को हम कहते हैं माइक्रोफिल, है ना, माइक्रोफिल। क्लियर? ये स्मॉल लीफ मतलब जैसे हम कहते हैं ना रूट स्टेम लीफ है तो स्मॉल लीफ है हमारे पास। ये इक्विसिटम है, इस इक्विसिटम में हमारे पास यहां भी छोटी लीफ है ऐसे, है ना, ये ऐसे, तो इन्हें भी माइक्रोफिल कह रहे हैं। तो हम यहाँ पे ये समझेंगे बेटा कि हमारे पास, अ, जो बेसिकली सिलेजिनेला है या इक्विसिटम है उनमें छोटे साइज की लीफ होती हैं। कई बार इक्विसिटम में तो स्केली लीफ बोल देते हैं। क्लियर? फर्न में हमारे पास बेटा बड़ी लीफ होती है, है ना। फर्न जो डायग्राम हमने ये दिखाया आपको, इसमें ये बड़ी लीफ है जिसे आप मैक्रोफिल कहते हैं। तो आपको यहाँ पे ये समझना है बेटा, आपको यहाँ पर ये समझना है कि मेरे पास pteridophyte में, ध्यान से सुने, pteridophyte में हमारे पास क्या होता है, जो, अ, लीफ होती है वो दो तरह की होती है। एक होती है small size, small size leaf को हम कहते हैं माइक्रोफिल, वो इन दोनों में होगी। क्लियर? किसमें होगी? मान लो सिलेजिनेला में हो सकती है, और हम इक्विसिटम में स्केली होती है, ऑल्दो छोटी ही होती है। और मैक्रोफिल का मतलब बड़े साइज की लीफ, लार्ज साइज की, उसको हम कहते हैं मैक्रोफिल। उसको हमने क्या बोल दिया? मैक्रोफिल बोल दिया। ये चीज समझ आ रही है बेटा? ये चीज क्लियर रखना, ठीक है। हम क्या करेंगे, pteridophyte की उतनी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं है हमारे पास, कुछ मेडिसिनल है और ऑर्नामेंटल यूज करते हैं। मेडिसिनल का क्या मतलब होता है? एज अ मेडिसिन हम यूज करते हैं, मतलब हर्ब्स की तरह से, और ऑर्नामेंटल मतलब घर में हम यूज करते हैं, अ, फर्न को। आप देखेंगे फर्न को घर में लगाते हैं। अच्छा, नेक्स्ट चीज क्या है बेटा, हमारे पास एक स्पेशल लीफ है जिसे आप क्या बोलते थे? Sporophyll. What is sporophyll? Sporophyll क्या बताया था बेटा, याद करो।
What is sporophyll? हमारे पास एक स्पेशल लीफ होती थी, तो जरा एक बार उसके बारे में जान लेते हैं बेटा, स्पोरोफिल है क्या, एक बार उसके बारे में जान लेते हैं कि ये है क्या और कैसे ये काम कर रही है, इसकी कुछ डिटेल हम लोग सीखते हैं। देखिए ये मान लीजिए स्पोरोफिल क्या है एग्जैक्टली। देखिए जैसे मैंने क्या किया, मैंने ये सिलेजिनेला बनाया अभी पीछे, है ना, इस तरीके का एक प्लांट था जिसपे ऐसे हॉरिजॉन्टल स्टेम थी और इस तरीके से लीफ लगी हुई थी, है ना, एक इस तरीके से क्या लगी हुई थी, लीफ लगी हुई थी। तो ये इसको ही तो मैं माइक्रोफिल कह रहा था, ये माइक्रोफिल थी। और ये मेरे पास हमारी हॉरिजॉन्टल स्टेम थी, ये वाली चीज क्या थी, मान लो मेरे पास स्टेम थी, ठीक है, क्लियर है ना। और ये जो छोटी लीफ थी स्मॉल साइज की, इनको मैं क्या नाम दे रहा था, माइक्रोफिल। और ये किसके स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं सिलेजिनेला की। किसके स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, सिलेजिनेला के स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं। समझ आ रहा है ये? और ये क्या होगा, स्पोरोफाइट है। ये स्टेज क्या है बेटा, स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट स्टेज मेरे पास कैसी होती है, स्पोरोफाइट स्टेज डिप्लॉइड होती है। अब देखो ध्यान से, इस पर एक इस तरीके से ब्रांच फॉर्म हो सकती है, इस तरीके से ऐसे हम कह सकते हैं ब्रांच टाइप कुछ बन सकता है, जिसपे डेफिनेटली लीफ तो होगी, लेकिन ऊपर जाकर, ऊपर जाकर उसमें एक अलग टाइप की लीफ होंगी जिस पर स्पोरेंजिया लगा रहेगा। मतलब ऐसी लीफ बनेंगी जिन पर क्या लगा रहेगा, स्पोरेंजिया। मतलब हम ये कह रहे हैं बेटा कि यह तो नॉर्मल लीफ है ना, ये वाली जो लीफ है ये नॉर्मल लीफ है। हमारे पास क्या होता है, एक स्पेशल टाइप की लीफ होती है जिन्हें स्पोरोफिल कहते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, स्पोरोफिल कहते हैं। स्पोरोफिल लीफ कौन सी लीफ होती है, जिनमें स्पोरेंजिया लगा होता है। तो इन पे क्या प्रेजेंट होता है, स्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है। तो आपको ये समझ आना चाहिए, ये समझ आना चाहिए कि pteridophyte में दो टाइप की लीफ है काम को लेके, ठीक है, साइज को लेके नहीं बोल रहा हूं। एक है मेरे पास, हमारे पास नॉर्मल लीफ जो कि दो तरह की साइज में हो सकती है, छोटी माइक्रोफिल और अगर बड़ी होगी तो मैक्रोफिल। मैक्रोफिल फर्न में होती है और माइक्रोफिल मैं लिख सकता हूं सेलेजिनेला में। दूसरी बात बेटा हमारे पास, दूसरी बात हमारे पास क्या है, स्पोरोफिल हो सकती है। Now what is sporophyll? Sporophyll क्या है, स्पोरेंजिया बियरिंग लीफ। उसमें क्या है हमारे पास, स्पोरेंजिया है, स्पोरेंजिया बियरिंग लीफ है ना, उसमें हमारे पास स्पोरेंजिया प्रेजेंट है। इतनी बात समझ में आ गई आपको, क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो ये जो स्पोरोफिल है ये नॉर्मली कैसे प्रेजेंट है, ध्यान से सुनो बेटा, ये स्पोरोफिल ऐसे प्रेजेंट नहीं है हमारे पास। ये हमारे पास बेटा नॉर्मली कैसे प्रेजेंट है, ये एक एक्सिस पर इस तरीके से लगी हुई है।
एक एक्सिस पर इस तरीके से बहुत सारी स्पोरोफिल लगी है और उस पर नीचे मान लीजिए मैं इस तरीके से हम बना सकते हैं, ये स्पोरेंजिया लगे हुए हैं ना, आप सिंपल समझिए स्पोरेंजिया लगे हुए हैं। क्लियर? मैं नीचे ऊपर क्योंकि इसमें आपको कंफ्यूजन होगी तो हम ये कह रहे हैं इस लीफ का नाम क्या है, स्पोरोफिल, फिलहाल नीचे बना रहे हैं इसे, और इसे हम कह रहे हैं स्पोरेंजिया, ये स्पोरेंजिया लगे हुए हैं। क्लियर? आप देख रहे हो क्लस्टर ऑफ स्पोरोफिल है ना, क्लस्टर का मतलब होता है ग्रुप, क्लस्टर ऑफ स्पोरोफिल है, स्पोरोफिल का क्लस्टर है, देख पा रहे हैं, स्पोरोफिल का क्या है, क्लस्टर है। तो क्लस्टर ऑफ स्पोरोफिल है, साथ में स्पोरेंजिया लगे हुए हैं। इस स्ट्रक्चर को हम नाम देते हैं, इस स्ट्रक्चर को हम नाम देते हैं बेटा कोन या स्ट्रोबाइलस। समझ में आया मैंने क्या पढ़ा है? मैंने ये बोला बेटा, ये मान लो सिलेजिनेला प्लांट है जिसकी स्टेम हॉरिजॉन्टल है, उस प्लांट पर ये लीफ है जिसे आप माइक्रोफिल कह रहे हो ना, माइक्रोफिल कह रहे हो। इस पर इस तरीके से मैं एक्सिस बना दूं जिस पर स्पोरेंजिया लगे, मतलब ये जो एक्सिस है इसको मैंने जूम करके यहां बनाया, मैंने कहा कि इस पे मेरे पास, इस पे, इस एक्सिस पर मेरे पास ये लीफ है जिसे आप स्पोरोफिल कह रहे हो, उस पे स्पोरेंजिया लगे हैं। अगर बहुत सारे स्पोरेंजिया और स्पोरोफिल साथ में एज अ क्लस्टर प्रेजेंट होते हैं तो उस स्ट्रक्चर को हम नाम दे देते हैं कोन। क्या नाम दे देते हैं? कोन। कोन को अगर आप देखोगे तो आपको इस तरीके से दिखेगा। कोन मेरे पास एनसीईआरटी ने बताया, एक तो इसमें बनेगा ऐसे यहाँ, ये कोन हो सकता है, इसके अलावा ये चीज कोन है, है ना। तो अगर आप देखो कोन कहां पर, कोन है क्या बेटा, कोन है क्लस्टर ऑफ, क्लस्टर मतलब group, cluster of sporophyll bearing sporangia. क्या लगे हुए हैं उन पे? स्पोरेंजिया लगे हुए हैं। और आपकी एनसीईआरटी ने बताया है कि कोन कहां प्रेजेंट है, उसका एग्जाम्पल दिया है, एक तो सिलेजिनेला, उसमें कोन है, और दूसरा वो इक्विसिटम में है। ये दो एग्जाम्पल बताए हैं जिसमें कोन है, जिसमें हमारे पास क्या है, कोन बनता है। कोन सब में नहीं बनता। कोन का मतलब ये हुआ कि स्पोरोफिल क्लस्टर में आ गई और उस क्लस्टर वाली स्पोरोफिल ने अपने अंदर स्पोरेंजिया, अपने नीचे स्पोरेंजिया बनाया और एक, एक ऐसा कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बन गया जिसे हम कोन कहते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं बेटा, कोन कहते हैं। क्लियर हो गई बात? उसे हम कोन कहेंगे, ठीक है। अब कोन बेटा सारे प्लांट्स में नहीं बनता, कुछ में मुझे स्पोरेंजिया उस लीफ के डायरेक्टली नीचे दिखता है। देख लो ये फर्न है, तो ये फर्न की स्पोरोफिल है, ये फर्न की स्पोरोफिल है। आप ये ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये वाला, दिस वन, ये हमारे पास स्पोरेंजिया है। तो इसमें कोन तो नहीं बना है ना, इसमें हमारे पास क्या है, कोन नहीं बना। इसमें सिंपल क्या बना आप देखो, इसमें सिंपल हमारे पास क्या बना, सिंपल हमारे पास स्पोरेंजिया बना। आप देख रहे हैं सिंपल मेरे पास सिर्फ स्पोरेंजिया बना। और इस लीफ को आपने क्या नाम दिया, ये लीफ मान लीजिए स्पोरोफिल है ना, ये लीफ स्पोरोफिल है और ये दिख रहा है आपको स्पोरेंजिया। तो इसमें कोन नहीं है। तो हमने यहाँ पर क्या सीखा, हमने यहाँ पर क्या सीखा, ध्यान से सुनो। हमने यहाँ पर ये सीखा बेटा कि सब में कोन नहीं बनता, कोन कुछ प्लांट्स में बनता है, फॉर्म इन सम pteridophyte. कुछ pteridophyte में मेरे पास कोन बनता है, ठीक है, क्लियर, सही है। फर्न में कोन नहीं बनता, फर्न में क्या होता है, ओनली स्पोरोफिल होती है, कोन नहीं होता, नो कोन। कोन क्या होता है, कोन के अंदर स्पोरोफिल है, स्पोरोफिल के अंदर स्पोरेंजिया है, और स्पोरेंजिया क्या बनाएगा, स्पोर बनाएगा। अभी तक आपने क्या पढ़ा, आपने पढ़ा pteridophyte एक स्पोरोफाइट है। स्पोरोफाइट मतलब उसकी मेन स्टे स्पोरोफाइट है, उसमें रूट स्टेम लीफ होती है। स्पोरोफाइट का मीनिंग जिसमें स्पोर बनने चाहिए। स्पोर बनने की लोकेशन algae में जाइगोट थी, ब्रायोफाइट में कैप्सूल थी। Pteridophyte develop a different structure known as sporangia. ये जो स्पोरेंजिया है ये डायरेक्टली आपका लीफ के नीचे भी बन सकता है, जैसा कि फर्न में बनेगा। क्लियर? उस स्पेशल लीफ को कहते हैं स्पोरोफिल। और ये स्पोरेंजिया जो होगा एक क्लस्टर में बन सकता है। क्लस्टर का मतलब ग्रुप में बन सकता है। उस ग्रुप को हम कहते हैं क्लस्टर ऑफ लीफ को हम कहते हैं कोन। तो कोन हो या स्पोरोफिल हो, दोनों में स्पोरेंजिया बनेगा। रोल ऑफ स्पोरेंजिया मियोसिस करके स्पोर बनाएगा। मियोसिस करके क्या बनाएगा, स्पोर बनाएगा। अब हम ये समझ पाए हैं कि pteridophyte जो था एक डिप्लॉयड प्लांट था जिसने फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल बना। वो अपने पास दो तरह की लीफ बनाता है, एक नॉर्मल लीफ और एक ऐसी लीफ जिस पर स्पोरेंजिया बनेगा। वो स्पोरेंजिया जो है, ध्यान से सुनेंगे, उस स्पोरेंजिया के अंदर मियोसिस होगी तो स्पोर बनेंगे। तो मुझसे अगर कोई पूछे स्पोरेंजिया क्या है, मैं कहूंगा डिप्लॉयड, क्योंकि उसके अंदर मियोसिस हुई है। क्लियर है, ये समझ पा रहे हो? क्योंकि स्पोरेंजिया जो है ये वाला, ये कोन भी डिप्लॉयड होगा क्योंकि स्पोरोफाइट पे बना है। ध्यान से समझो बेटा, ये स्पोरोफाइट है, किसी डिप्लॉयड चीज पे डिप्लॉयड ही बनता है। अगर हम आगे जाते हैं तो जरा स्पोरेंजिया की डिटेल देख सकते हैं, देख, देख लीजिए। ये वो लीफ है जिनमें डायरेक्टली मेरे पास, ध्यान से समझ रहे हैं, ये स्पोरोफिल है बेटा, ये फर्न की स्पोरोफिल है।
ये किसकी डिटेल है? फर्न की। फर्न एक ग्रुप है प्लांट का, इसमें कई तरह के प्लांट आते हैं, उनके नाम लिख सकते हैं हम लोग। ये स्पोरो, अ, हमारे पास फिल है, स्पोरोफिल है बेटा। ये जो लीफ है इसका नाम स्पोरोफिल है, फिल, स्पोरोफिल। और ये स्ट्रक्चर स्पोरेंजिया है, तो ये तो डायरेक्टली लगे हुए हैं। यहां देखिए ये सिलेजिनेला का डायग्राम है, वहां से हमने लिया ये। तो ये इस तरीके से कोन बना रहा है ना, ये इस तरीके से क्या बना रहा है बेटा, कोन, ऐसे ये कोन बना रहा है, क्लियर। और कोन में देखिए ये स्लेजिनेला का है बेटा। स्लेजिनेला में आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको ये दिखेगा कि नीचे बड़े स्पोरेंजिया हैं ये, और ऊपर ये छोटे स्पोरेंजिया हैं। समझ रहे हैं ये चीज? हमारे पास यहां पर ये लार्ज स्पोरेंजिया हैं, पर हैं स्पोरेंजिया, और ये स्मॉल स्पोरेंजिया है यहाँ पे। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये ही चीज कोन है। आप देखो ये कोन है, कोन में ये मेरे पास हो गई, देख रहे हैं ये, ये दिस इज स्पोरोफिल, ये स्पोरोफिल है। आप देखिए क्लियर। हम देखिए इसमें ऊपर बना, मैं जस्ट ये समझाने की कोशिश कर रहा था आपको कि हम लोग नॉर्मली इस तरीके से शो करते हैं कि जैसे उसके नीचे ऊपर नॉर्मली वो इसके ऊपर ऐसे बनाते हैं, पर आप प्रॉपरली सिंपल याद रखिए स्पोरोफिल पर हमारे पास स्पोरेंजिया लगा रहता है। और इस क्लस्टर को हम कोन कहते हैं, इस क्लस्टर को हम क्या कहते हैं, कोन कहते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे बेटा, हमने स्ट्रक्चर पढ़ लिया Pteridophyte का, हमने उसकी डिटेल कुछ और डिटेल भी पढ़ ली है ना। कुछ और डिटेल क्या पढ़ी है बेटा हमने, हमने ये पढ़ी है कि कोन क्या होता है, स्पोरेंजिया क्या होता है और कोन किस में है। मैंने बोला था स्लेजिनेला और इक्विसिटम में, ठीक है। अब हम ये देख रहे हैं बेटा कि जो स्पोरेंजिया है, जो हमारे पास स्पोरेंजिया है, ये देखिए ये स्पोरेंजिया है, ये स्पोरेंजिया जो है इनमें चांसेस हैं कि स्पोर का साइज डिफरेंट हो सकता है, या मेरे पास ये वाले स्पोरेंजिया हैं इनमें सारे स्पोर्स का साइज सेम हो सकता है। हम क्या पढ़ेंगे अब, रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे Pteridophyte की, जिसे हम लाइफ साइकिल कहते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, लाइफ साइकिल बोलते हैं। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, हम Pteridophyte की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे और उसको मैं दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। एक मैं, अ, डिवाइड करूंगा होमोस्पोरस Pteridophyte. होमोस्पोरस Pteridophyte का मतलब ये हुआ कि जो स्पोरेंजिया है उसमें से जितने भी स्पोर्स बनेंगे वो सारे स्पोर सेम साइज के होंगे। सेम साइज के स्पोर होने की वजह से हम कहेंगे होमोस्पोरस Pteridophyte, ठीक है। तो होमोस्पोरस Pteridophyte का मतलब है मोस्ट Pteridophyte ऐसे ही होते हैं। मतलब मेरा कहने का मतलब ये हुआ बेटा, मैक्सिमम pteridophyte में, मोस्ट pteridophyte में स्पोरेंजिया में बनने वाले स्पोर्स का साइज क्या होता है? सेम होता है। क्या होता है? सेम होता है। उन्हें हम कहते हैं होमोस्पोरस pteridophyte. हेट्रोस्पोरस pteridophyte का मीनिंग ये होता है कि उनमें हमारे पास अलग-अलग साइज के स्पोरेंजिया होते हैं। एक स्पोरेंजिया हमारे पास ऐसा स्मॉल होता है और एक स्पोरेंजिया लार्ज होता है। तो ये स्मॉल स्पोरेंजिया में से जो स्पोर बनते हैं वो छोटे साइज के होते हैं, इसमें जो स्पोर बनते हैं वो बड़े साइज के। ये स्पोर है बेटा, ठीक है, ये भी स्पोर है, ठीक है। तो स्पोर का साइज क्या हो गया? अनइक्वल। एक छोटे और बड़े दोनों तरह के स्पोर बन रहे हैं, ऑल्दो दोनों तरह के स्पोरेंजिया भी हैं, तो उसे हम कहते हैं heterosporous. Different size of spore, different size of spore, उसे हम कहते हैं बेटा, उसे हम कहते हैं हेट्रोस्पोरस। तो हेट्रोस्पोरस का मीनिंग ये हुआ, हेट्रोस्पोरस का मीनिंग ये हुआ अलग-अलग साइज के स्पोर। होमोस्पोरस का मीनिंग ये हुआ सेम साइज के स्पोर। तो most pteridophyte, most pteridophyte is homosporous. Clear, समझ आ रहा है? मोस्ट pteridophyte में यही सिचुएशन होती है, बनने वाले स्पोर सेम साइज के होते हैं। तो हम pteridophyte का टॉपिक ऐसे मूव करेगा, पहले हम इसकी लाइफ साइकिल देखेंगे और इसकी लाइफ साइकिल, फिर उसके थ्रू हम लोग सीड हैबिट की बात करेंगे। तो हम लोग बेटा सबसे पहले, आ, हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, होमोस्पोरस, आ, स्पोर्स, इसकी लाइफ साइकिल पढ़ेंगे होमोस्पोरस की। होमोस्पोरस की हम लोग, आ, लाइफ साइकिल पढ़ने वाले हैं अभी, ठीक है। होमोस्पोरस pteridophyte की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे, ध्यान से सुनेंगे। ये, ये होमोस्पोरस pteridophyte की लाइफ साइकिल मैं आपको समझा रहा हूँ, और मैंने ये बोला है मोस्ट ऑफ द pteridophyte में यही लाइफ साइकिल होती है। क्लियर। हेट्रोस्पोरस के कुछ एग्जाम्पल हैं और वो एग्जाम्पल हम लोग अगर लिखें तो अच्छा रहेगा। दो एग्जाम्पल एनसीईआरटी देती है हेट्रोस्पोरस के, दो ही याद करने। वैसे हम लोग पहले पांच पढ़ाते थे, वो पांच याद नहीं करने। एक आपने याद करना है साल्विनिया और एक याद करना है सिलेजिनेला। ये दो एग्जाम्पल हैं किसके, हेट्रोस्पोरस के। और यहां पर अगर मैं कहूं तो मोस्ट pteridophyte, तो मैक्सिमम अदर एग्जाम्पल किसमें आ जाएंगे, होमोस्पोरस में। तो एक बार जरा लाइफ साइकिल की हम लोग बात करते हैं। देखिए ये मेरे पास एक फर्न का एग्जाम्पल है, ध्यान से समझिए। ये मेरे पास एक फर्न का एग्जाम्पल है और फर्न का ये स्पोरोफाइट है। स्पोरोफाइट का मतलब ये उसका मेन प्लांट है। स्पोरोफाइट मतलब टू एन। इसमें मेरे पास रूट होगी स्टेम होगी और लीफ होगी, ठीक। तो इस पे मेरे पास एक स्पेसिफिक टाइप की लीफ थी, एक स्पेसिफिक टाइप की लीफ थी हमारे पास, उस लीफ का नाम हमने रखा स्पोरोफिल। तो ये मेरे पास क्या है बेटा, this leaf is sporophyll, sporophyll, sporophyll जो कि डिप्लॉइड होगी क्योंकि स्पोरोफाइट पे बन रही है, ठीक है। इस स्पोरोफिल के नीचे ये मेरे पास क्या बन गए, स्पोरेंजिया। तो ये स्ट्रक्चर्स हैं जिनको मैंने क्या बोला है, स्पोरेंजिया। समझिए ध्यान से बेटा, इन स्ट्रक्चर्स को क्या बोला मैंने, स्पोरेंजिया बोल दिया है ना। इस स्ट्रक्चर को मैंने क्या बोल दिया, आपका स्पोरेंजिया बोल दिया। ध्यान से समझिए बेटा, ये स्ट्रक्चर मेरे पास स्पोरेंजिया है, है ना, स्पोरेंजिया, ठीक है, दिस इज स्पोरेंजिया। इस स्पोरेंजिया के अंदर यहां पे हमारे पास स्पोर्स बन गए, तो मेरे पास क्या बन गए, स्पोर्स। तो मैं लिखूंगा इनसाइड स्पोरेंजिया क्या बनेंगे, स्पोर्स बनेंगे। और कैसे बनेंगे, बाय मियोसिस। तो आपसे पूछे मियोसिस कहां होगी, स्पोरेंजिया के अंदर। अब ये स्पोर बाहर आ जाएंगे, मतलब ये वाले स्पोर हमारे पास ये बाहर आ गए, ये स्पोर है, ये स्पोर्स जो थे हमारे पास बेटा, ये स्पोर्स ऐसे बाहर आ गए हवा से, एयर से, जैसे भी ये बाहर आ गए मेरे पास, ये स्पोर्स है, ये स्पोर्स है। देखिए स्पोर्स कैसा स्ट्रक्चर है, हैप्लॉइड। समझे ध्यान से, यहां तक फिर रिपीट करते हैं। This is diploid stage known as sporophyte. Sporophyte के ऊपर एक स्पेशल लीफ है, तो हम लिख रहे हैं स्पेशल लीफ ऑन स्पोरोफाइट। उस स्पेशल लीफ का नाम क्या है बेटा, स्पोरोफिल। स्पोरोफिल डिप्लॉइड है। एक डिप्लॉइड स्पोरोफिल में हमारे पास क्या है, ये स्ट्रक्चर स्पोरेंजिया है। इस स्ट्रक्चर स्पोरेंजिया के अंदर हमारे पास ये क्या बने, स्पोर्स बने। क्या बने, स्पोर्स बने। ये जो स्पोर्स हैं ये हैप्लॉइड हैं क्योंकि मियोसिस से बने हैं स्पोरेंजिया के अंदर। ये स्पोरेंजिया जो इसमें बने हुए हैं ना बेटा, इनमें मियोसिस होके स्पोर बनेंगे। वो स्पोर डिस्पर्स होके उड़ के जाके जहां भी गिरेंगे वहां पर वो जर्मिनेट करेंगे, जिसे हम कहते हैं माइटोसिस, जिसे हम कहते हैं माइटोसिस। तो इन स्पोर्स ने क्या की बेटा, माइटोसिस की। माइटोसिस करके वो एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं जिसे हम कहते हैं प्रोथैलस। प्रोथैलस एक्चुअल में कौन सी स्टेज है, गैमेटोफाइट। याद करिए, समझिए इस बात को। प्रोथैलस कौन सी स्टेज है, गैमेटोफाइट। एनसीईआरटी लिखती है कि प्रोथैलस जो है हमारे पास, क्योंकि स्पोर से बना है तो वो हैप्लॉइड है, मैं लिख रहा हूं हैप्लॉइड है, ग्रीन है, ठीक है, क्लियर। थोड़ा सा थैलॉइड है, स्मॉल साइज का है, स्मॉल साइज का है। स्मॉल साइज के लिए एनसीईआरटी ने एक बहुत, अ, इंपॉर्टेंट एक वर्ड सा लिखा है, उसे उसने बोला है इनकॉन्स्पिक्यूअस, ऐसा कुछ लिख दिया, इनकॉन्स्पिक्यूअस। क्लियर है, इनकॉन्स्पिक्यूअस वर्ड लिख दिया। तो प्रोथैलस हमारे पास है, ये रहा प्रोथैलस, एक गैमेटोफाइट है, गैमेटो मल्टी सेलुलर है, ग्रीन है। अगर कोई चीज मल्टी सेलुलर ग्रीन है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, ये फ्री लिविंग होगा। ये कैसा होगा? फ्री लिविंग होगा। तो ये जो स्टेज मैंने बनाई, दिस इज प्रोथैलस जो फ्री लिविंग है। तो आपके पास याद करो ब्रायोफाइट में गैमेटोफाइट के ऊपर स्पोरोफाइट लगा हुआ था, स्पोरोफाइट डिपेंड था गैमेटोफाइट पे। फर्स्ट टाइम एवोल्यूशन में ऐसा प्लांट आया है कोई जिसमें स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट स्टेज दोनों फ्री लिविंग है। स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट स्टेज दोनों फ्री लिविंग है, ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ है। तो ये चीज मैं बोल सकता हूं, ध्यान से सुनेंगे, मैं ये चीज बोल सकता हूं कि स्पोरोफाइट जो स्टेज थी उस पे क्या बना? स्पोरोफिल बना। स्पोरोफिल भी डिप्लॉइड है, उस स्पोरोफिल पे क्या बना? स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया हमारे पास डिप्लॉइड, मियोसिस से स्पोर, स्पोर कैसे हैं? हैप्लॉइड। तो यहां मियोसिस हो गई, स्पोर से मेरे पास गैमेटोफाइट बना जिसका नाम प्रोथैलस है। गैमेटोफाइट बना जिसका नाम क्या है? प्रोथैलस है बेटा। प्रोथैलस जो होगा हैप्लॉइड होगा, ये क्या होगा? ग्रीन है। ग्रीन होने की वजह से फ्री लिविंग है। लाइफ साइकिल वाले पार्ट में पढ़ोगे तो वहां सैप्रोफिटिक भी लिखा है, लेकिन है तो फ्री लिविंग। गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट क्या बनाना चाहिए? गैमेट्स। गैमेट्स क्या बनाने चाहिए? जाइगोट। जाइगोट कैसा होगा? डिप्लॉइड। फिर जाइगोट की माइटोसिस से आप वापसी स्पोरोफाइट बना पाओगे। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है, फर्स्ट टाइम बेटा sporophyte and gametophyte, gametophyte stage दोनों फ्री लिविंग है, बोथ इज फ्री लिविंग, दोनों हमारे पास क्या है? फ्री लिविंग है। स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट स्टेज फर्स्ट टाइम दोनों स्टेज हमारे पास क्या है? फ्री लिविंग है। ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ नेचर में, ठीक है, क्लियर, दोनों फ्री लिविंग है। तो और फ्री लिविंग होने के लिए क्या चाहिए? दोनों फोटोसिंथेटिक। लेकिन आप एक चीज समझो ध्यान से बेटा, आते हैं वापसी इस पे लाइफ साइकिल पे, हम यहां थे, देखिए ये था, इसको हम प्रोथैलस कह रहे हैं। प्रोथैलस छोटा, अच्छा इसको शेड चाहिए ग्रो करने के लिए, अभी बात करते हैं उस पर। देखिए इस पर मेरे पास सेक्स ऑर्गन बनेंगे, ये आर्कीगोनियम बन गया, ये एंथ्रीडियम बन गया। एंथ्रीडियम कौन सा सेक्स ऑर्गन है? मेल सेक्स ऑर्गन, ठीक है। और ये क्या बन गया मेरे पास? आर्कीगोनियम, आर्कीगोनियम बन गया, ठीक। और इससे मोटाइल गैमेट बना। मोटाइल का क्या मतलब हुआ? उसमें फ्लैजिला था, तो फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए। मैं रिपीट कर रहा हूं, यहां पर मेरे पास इसके ऊपर ये जो है, ठीक है, ध्यान से देखें, मैं इसको हटा देता हूं एक बार यहां से, ये वाली डिटेल इसको अलग से लिखते हैं, प्रोथैलस के बारे में अलग से लिखेंगे। ध्यान से देखिए हम क्या बता रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं ये स्टेज प्रोथैलस थी, ठीक है, ये हैप्लॉइड था और फ्री लिविंग था, इतना याद रखिए, इसको अभी बताते हैं। और ये इनकॉन्स्पिक्यूअस है, बहुत छोटा है। हम यहां पर ये कह रहे हैं बेटा, ये जो प्रोथैलस है, इस प्रोथैलस के ऊपर ये एंथ्रीडियम बन गया जो मेल सेक्स ऑर्गन है, इसे एंथ्रीडियम कह रहे हैं, ठीक है। और ये क्या बन गया? आर्कीगोनियम, जिसे फीमेल सेक्स ऑर्गन कहते हैं, आर्कीगोनियम बन गया। इससे जो गैमेट बनेगा वो इसको फर्टिलाइज करेगा पानी से, तो फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, ठीक है, क्लियर हो गई बात, ठीक है। अच्छा, अब इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास ये जो आर्कीगोनियम है, यहां पर मेरे पास क्या आ जाएगा? जाइगोट। क्या आ गया? ये जाइगोट आ गया। जाइगोट टू एन है पर सिंगल सेल है। फिर इसकी माइटोसिस करके हम ये बना सकते हैं, इसकी माइटोसिस से ये बना सकते हैं। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो प्रोथैलस है यही गैमेटोफाइट है, ये और ये दोनों फ्री लिविंग है, दोनों ग्रीन है, दोनों फोटोसिंथेटिक है। कैसे डिसाइड करेंगे मेन प्लांट क्यों है? क्योंकि मेन प्लांट होने के लिए पहली कंडीशन क्या होता है, ध्यान से सुन लो बेटा, पहली कंडीशन होता है कि फ्री लिविंग होना चाहिए। तो हम ये कह रहे हैं बेटा, मेन प्लांट हम ऐसे डिसाइड करते हैं जो ज्यादा समय के लिए हो। इस पूरी लाइफ साइकिल में मैक्सिमम टाइम मुझे ये स्टेज दिखती है, ये वाली स्टेज, इसीलिए हम कहते हैं कि मेन प्लांट बॉडी हमारे पास स्पोरोफाइट है और ये जो है ये, ये यही हमारे पास डिप्लॉइड प्लांट है। तो आप जरा ये देखो बेटा, आप देखो हमने क्या किया, स्पोरोफाइट जो कैसा था टू एन, ध्यान से देखो, इस टू एन स्पोरोफाइट पे हमने स्पोरोफिल बनाया, उस पर स्पोरेंजिया बना, स्पोरेंजिया की मियोसिस से स्पोर बने, स्पोर से हमारे पास क्या बना है, गैमेटोफाइट। ये जो गैमेटोफाइट है इससे हमने गैमेट बनाए आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम पे, गैमेट की फर्टिलाइजेशन पानी से हुई। हमने कहा फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, फर्टिलाइजेशन के लिए मुझे वाटर चाहिए, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो उसके बाद जाइगोट और जाइगोट की माइटोसिस है। तो ये किसकी लाइफ साइकिल है? होमोस्पोरस की। वाई इट इज होमोस्पोरस? क्योंकि जो स्पोर बने हैं ये सारे सेम साइज के हैं। तो फर्स्ट टाइम क्या हुआ बेटा, फर्स्ट टाइम स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों स्टेज क्या है हमारे पास, फ्री लिविंग है। तो मैं लिख सकता हूं ये ग्रीन है, ये भी ग्रीन है, ये लॉन्ग लिव्ड है, इसीलिए तो मेन प्लांट बॉडी ये है, ये शॉर्ट लिव्ड है गैमेटोफाइट स्टेज। इसको शेड चाहिए, इसको शेड चाहिए बेटा, स्मॉल साइज है, छोटे साइज के लिए एनसीईआरटी ने बताया है वर्ड इनकॉन्स्पिक्यूअस, इनकॉन्स्पिक्यूअस वर्ड बोला है, ठीक है, शेड चाहिए उसको, ठीक है। स्पोरोफाइट मेन स्टेज है, ठीक है, इसलिए प्लांट डिप्लॉयड है। ये गैमेटोफाइट स्टेज जो है ये शॉर्ट लिव्ड है। उसका नाम है बेटा, उसका नाम है प्रोथैलस, प्रोटोनीमा नहीं। प्रोटोनीमा क्या था? ब्रायोफाइट में। प्रोथैलस किसमें है? Pteridophyte में। प्रोथैलस किसमें है बेटा? Pteridophyte में। इतनी बात समझ में आ रही है आपको? अब जरा मेरी बात सुनो ध्यान से, हमने क्या-क्या पॉइंट्स याद रखने हैं। होता ये है बेटा, होता ये है कि pteridophyte को, pteridophyte की जो गैमेटोफाइट स्टेज है, which is gametophyte stage? Prothallus. Gametophyte stage जो है, जिसे आप क्या बोल रहे हो? प्रोथैलस, ठीक है, प्रोथैलस। उसको क्या चाहिए बेटा? प्रोथैलस को शेड चाहिए, रिक्वायर शेड। दूसरा, pteridophyte को भी पानी चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए। Pteridophyte also require, also require water for fertilization, water for fertilization. तो आप अगर इतनी सारी कंडीशंस किसी पे लगा दोगे तो फिर उसे ज्यादा दूर तक जाना मुश्किल हो जाएगा। मतलब जैसे मैं अगर आपको कहूं, आपके अर्थ पर सबसे ज्यादा मिलने वाले प्लांट्स जो हैं वो एंजियोस्पर्म है। अगर मैं इतनी सारी कंडीशंस किसी पर लगा दूंगा कि वो बेसिकली क्या है, उसको पानी चाहिए, शेड चाहिए, तो उनका डिस्ट्रीब्यूशन लिमिटेड हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूशन लिमिटेड का मतलब है बेटा वो ज्यादा जगह नहीं मिलेंगे। क्लियर है? तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो लाइफ साइकिल से निकल के आए वो ये है, स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट दोनों फ्री लिविंग है। तो आप लिख सकते हो इस बात को, ये मैंने पढ़ा बेटा होमोस्पोरस pteridophyte के बारे में, मैंने कहा दोनों में हमारे पास स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है और स्पोर सेम साइज के बनते हैं। तो sporophyte and gametophyte Both is free living, both is free living, दोनों हमारे पास फ्री लिविंग है, दोनों हमारे पास क्या है बेटा, फ्री लिविंग है। क्लियर? और स्पोर जो है वो सेम साइज के हैं, spore is of same size, spore मेरे पास सेम साइज का है। ये चीज समझ आ रही है? स्पोर मेरे पास क्या है, सेम साइज का। क्लियर है? ठीक है, स्पोर मेरे पास क्या है, सेम साइज का है। क्लियर? अब जरा देखो बेटा, नेक्स्ट देखना ध्यान से। हमारे पास अब हम बात करेंगे अगले pteridophyte की, क्योंकि हमने कहा था pteridophyte दो टाइप के होते हैं, एक होमोस्पोरस जो मैक्सिमम pteridophyte है, एक आपके पास हेट्रोस्पोरस जो हमारे पास कुछ सिलेक्टेड एग्जाम्पल है, ठीक है, और उनका एक अपना सिग्निफिकेंस है। तो जरा एक बार लाइफ साइकिल देख लेते हैं हेट्रोस्पोरस pteridophyte की। हेट्रोस्पोरस pteridophyte में मेरे पास एग्जाम्पल है सिलेजिनेला। सिलेजिनेला डिप्लॉइड है और ये इसको मैं कह रहा हूं स्पोरोफाइट है, मतलब ये प्लांट जो बना रखा है ये सिलेजिनेला है हमारे पास, सिलेजिनेला डिप्लॉइड है और ये कौन सी स्टेज बोल सकते हैं, स्पोरोफाइट। इस पर ये कोन है, दिस इज कोन, ये रहा कोन। कोन पे आपको एक चीज दिखेगी, एक चीज जो आपको कोन पर दिखेगी बेटा वो ये दिखेगी कि ऊपर हमारे पास थोड़े से छोटे स्पोरेंजिया होंगे, स्मॉल स्पोरेंजिया होंगे कोन में, और ये किसका कोन है, स्लेजिनेला का। यहां मेरे पास थोड़े से बड़े स्पोरेंजिया होंगे, ठीक है, क्लियर, समझो इस बात को। इस पे हमारे पास छोटे स्पोरेंजिया हैं कोन में, ऊपर में आपको ये अगर आप देखेंगे थोड़ा सा साइज छोटा होना चाहिए, ये थोड़ा बड़े स्पोरेंजिया है, ठीक है। स्मॉल स्पोरेंजिया में मेरे पास माइक्रोस्पोर क्या बनेंगे, छोटे स्पोर बनेंगे, स्मॉल स्पोर बनेंगे, और इसमें मेरे पास क्या बनेंगे बेटा, लार्ज स्पोर बनेंगे, ठीक, क्लियर। चलो बना लेते हैं, ध्यान से देखिए बेटा, हमने क्या किया, हमने क्या किया, ध्यान से देखेंगे, हमने क्या किया बेटा, इसके अंदर ये जो है इसके अंदर हमने छोटे स्पोरेंजिया बना लिए, मतलब इसके अंदर मैंने क्या किया, सॉरी छोटे स्पोर बना लिए, ये इसे मैंने मान लो माइक्रोस्पोर कहा। ये जो छोटा स्पोर बना इसने ये प्रोथैलस बनाया ऐसे, पर इस प्रोथैलस पे सिर्फ एंथ्रीडियम बनेगा। सिर्फ क्या बनेगा बेटा, एंथ्रीडियम बनेगा। ये सिर्फ एंथ्रीडियम बना रहा हूं ऐसे, ये ग्रीन होगा ये भी, है ना, तो इसलिए इसको मैं नाम दूंगा मेल गैमेटोफाइट।
एक ऐसा गैमेटोफाइट जिसमें सिर्फ एंथ्रीडियम बन रहा है। देखिए ध्यान से बेटा, इसमें क्या बन रहा है हमारे पास, एंथ्रीडियम बन रहा है। देखो इस, इस चीज को समझो फिर से। सिलेजिनेला में मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है, उसमें कोन प्रेजेंट होता है जो कि एक डिप्लॉयड स्ट्रक्चर है। कोन में हमारे पास दो तरह के स्पोरेंजिया हैं, एक छोटा और एक बड़ा। बड़े स्पोरेंजिया में बड़ा स्पोर बनेगा, छोटे स्पोरेंजिया में छोटा स्पोर। जो छोटे स्पोर यहां बने हैं वो बाहर आ गए, उन्हें हम माइक्रोस्पोर कह रहे हैं। उन माइक्रोस्पोर ने एक, एक प्रोथैलस हैप्लॉइड स्टेज बनाई माइटोसिस से। उस पर मेरे पास ये क्या बन गया, एंथ्रीडियम। उस पर मेरे पास क्या बन गया, एंथ्रीडियम बन गया। एंथ्रीडियम मेल स्ट्रक्चर है बेटा, एंथ्रीडियम क्या है, मेल स्ट्रक्चर है, वो बन गया। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज क्या थी, क्या है कि जो बड़ा स्पोरेंजिया है ये दिस वन, इसके अंदर के स्पोर्स बाहर नहीं निकले। इसके अंदर जो स्पोर बने वो बड़े साइज के थे पर वो बाहर नहीं आए। तो जो बड़े साइज के स्पोर थे वो अंदर रह गए। अंदर रहने का मतलब रिटेन हो गए, वहीं रह गए। और उन्होंने जो गैमेटोफाइट बनाया वो अंदर बनाया। मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनो। मैं कह रहा हूं कि जो छोटे स्पोर थे वो बाहर आकर उन्होंने प्रोथैलस बनाया जो फ्री लिविंग है। इसका मतलब ये मेल गैमेटोफाइट जो बना है ये फ्री लिविंग है बेटा। ये क्या है, ये देखो प्रोथैलस लिख रहा हूं मैं, ये एक्चुअल में प्रोथैलस का एक और नाम क्या हो सकता है, गैमेटोफाइट। तो मैं इसको लिख रहा हूं, ये जो मेल गैमेटोफाइट बना ये फ्री लिविंग बना। कैसा बना, free living. Free living, free living का मतलब ये बाहर आ गया था, क्लियर। लेकिन मेरे पास जो ये बना, ध्यान से सोचना बेटा, आप एक एक लाइन पढ़ना एनसीईआरटी से आपको समझ आएगी। यहां पर जो बना, जो यहां के स्पोर बने, ये स्पोर डिपेंडेंट थे। ये स्पोर जो बने लार्ज साइज के स्पोर, लार्ज साइज के स्पोर फ्री लिविंग नहीं थे, नॉट कम आउट, वो बाहर नहीं आए। उन्होंने वहीं पर क्या बना दिया, अंदर ही फीमेल गैमेटोफाइट बनाया। आप देख पा रहे हैं अंदर ये, ये स्पोर्स हैं, इन्होंने अंदर ही क्या बना दिया, फीमेल गैमेटोफाइट बना दिया। मतलब इन्होंने क्या किया, अंदर ही क्या बना दिया इसके, फीमेल गैमेटोफाइट। तो देखिए जरा, ये जो पार्ट है, ये जो हमने लिखा है, ये कोन का पार्ट है, है ना, कोन डिप्लॉइड है और वो स्पोरोफाइट का पार्ट है, मतलब स्पोरोफाइट है। हमने कहा है कि जो बड़े साइज के स्पोर थे ये, जिसे आप क्या कहते हो, लार्ज साइज के स्पोर, वो लार्ज साइज के स्पोर बाहर नहीं आए, जिसे मैक्रो या मेगा स्पोर कह रहे हो, लार्ज स्पोर, वो रिटेन हो गए। रिटेन समझ में आता है, वहीं रह गए। उन्होंने अंदर ही क्या बना दिया, ये फीमेल गैमेटोफाइट अंदर ही बना दिया। तो फीमेल गैमेटोफाइट रिटेन हो गया।
क्या हो गया? रिटेन। रिटेन समझ में आता है, वहीं पर रह गया। और इसके ऊपर फिर हमारे पास क्या बनेंगे? ऐसे आर्कीगोनियम। तो आपको समझ आना चाहिए कि ये जो बड़े साइज के स्पोर थे इनकी माइटोसिस से ये बना है फीमेल गैमेटोफाइट। देखिए मेल गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है यहां पर, पर फीमेल गैमेटोफाइट डिपेंडेंट है। फर्स्ट टाइम नेचर में ऐसा हुआ कि गैमेटोफाइट स्टेज किसी पर डिपेंड हुई, नहीं तो क्या होता रहा है आप सोचो, क्या होता रहा है? स्पोरोफाइट स्टेज हमारे पास क्या होती रही है, मतलब डिपेंड थी। याद करो algae या ब्रायोफाइट, ब्रायोफाइट में फुट सीटा कैप्सूल वाला स्पोरोफाइट डिपेंड था, लेकिन अभी फर्स्ट टाइम क्या हुआ है, गैमेटोफाइट डिपेंड हुआ है किस पे? स्पोरोफाइट पे। जरा ध्यान से देखना, मैं एक बार रिपीट करूंगा, क्लियर, ध्यान से देखना। दिस इज स्पोरोफाइट जो कि डिप्लॉइड है। इस डिप्लॉइड स्पोरोफाइट जिसे आप कोन कह रहे हो, उस कोन में छोटा स्पोरेंजिया और लार्ज स्पोरेंजिया, दो तरह के स्पोरेंजिया, मतलब स्पोरेंजिया भी अलग-अलग है, एक छोटा स्पोरेंजिया है और एक लार्ज स्पोरेंजिया है, ठीक है। जो हमारे पास छोटा स्पोरेंजिया है उस पे मेरे पास ये देखिए, ये माइक्रोस्पोर बने, माइक्रोस्पोर बाहर आ गए है ना, माइक्रोस्पोर मेरे पास ये बाहर आ गए, बाहर आके इसने ये मेल गैमेटोफाइट बनाया है, इसे ही प्रोथैलस कहेंगे जो फ्री लिविंग है। This one, this is male gametophyte. इस पे, इससे मेरे पास मेल गैमेट बनेंगे। अब क्या हुआ, जो बड़े साइज के स्पोर थे बड़े स्पोरेंजिया में, मैंने कहा कि बड़ा स्पोरेंजिया और छोटा स्पोरेंजिया है, बड़े स्पोरेंजिया के जो स्पोर हैं वो बड़े साइज के हैं, मैक्रोस्पोर कह सकते हैं या मेगास्पोर, वो बाहर नहीं आए। उन्होंने क्या किया, वहीं पर रहकर फीमेल गैमेटोफाइट अंदर बना दिया। इसका मतलब ये हुआ कि फीमेल गैमेटोफाइट कोन के अंदर बन रहा है। फर्स्ट टाइम गैमेटोफाइट रिटेन हुआ, तो ये जो फीमेल गैमेटोफाइट बना है ये कोन के अंदर बना है। अब हम ये समझ पा रहे हैं बेटा, हम ये समझ पा रहे हैं कि ये जो फीमेल गैमेटोफाइट बना है जो कोन के अंदर बना है, ध्यान से सुने बेटा, जो कोन के अंदर बना है हमारे पास, उसी फीमेल गैमेटोफाइट पर हमारे पास क्या हुआ, आर्कीगोनियम बना था ऐसे, और उसकी फर्टिलाइजेशन इसने करी होगी एंथ्रीडियम ने। तो इसको फर्टिलाइज किया बाहर से, हमारे पास एंथ्रोजॉइड आया, एंथ्रोजॉइड मतलब मेल गैमेट आया, उसने इसको फर्टिलाइज किया और हमारे पास यहां जाइगोट बन गया बेटा। यहां पर क्या बन गया, जाइगोट। अब एनसीईआरटी कहती है कि ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है ये रिटेन होता है इस पर वेरिएबल पीरियड के लिए और यहां से ये निकल जाता है। Female gametophyte retain on sporophyte for variable period, है ना। वेरिएबल पीरियड का मतलब वो उस पर वेरिएबल पीरियड के लिए रिटेन रहता है। तो एनसीईआरटी कहती है कि कुछ टाइम के बाद जब फर्टिलाइजेशन होगी ये हट जाएगा। तो फीमेल, हम लिख रहे हैं इस बात को कि female gametophyte retain for variable period, कुछ में जल्दी हट जाता है, कुछ में बाद में हटता है। और ये जो जाइगोट है, इस जाइगोट से ध्यान से सुने, जाइगोट से हमारे पास माइटोसिस होके वापसी स्पोरोफाइट बनेगा। क्लियर? अब ये लाइफ साइकिल कैसे अलग है पिछले वाले से? पिछले वाले में सारे स्पोरेंजिया जो थे वो सेम साइज के थे, ऑल्दो हम कोन भी नहीं बना रहे थे, क्लियर। पर ये नहीं है कि सारे कोन वाले में अलग-अलग साइज के स्पोरेंजिया होते हैं, इक्विसिटम में नहीं होता, उसमें कोन तो है सेम साइज के हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि उसमें सारे स्पोरेंजिया सेम साइज के थे, यहां स्पोरेंजिया का साइज अलग है। उसमें जो गैमेटोफाइट बना था उस पे आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों बना था। यहां पर इस वाले में क्या है, क्या बना है बेटा, इस वाले में हमारे पास क्या बना है, मेल गैमेटोफाइट, और दूसरे वाले में फीमेल गैमेटोफाइट। इसका मतलब गैमेटोफाइट में मेल और फीमेल हमने अलग कर दिया। दूसरा, मेल गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है, फीमेल गैमेटोफाइट रिटेन हो रहा है किस पर, कोन पर। कोन का मतलब स्पोरोफाइट पर। समझ आ रही है बात? और वो जब रिटेन हो रहा है तो फर्टिलाइजेशन अंदर हो रही है, उसके बाद ये गैमेटोफाइट हट जा रहा है और फिर जाइगोट से क्या बना रहे हैं, माइटोसिस करके स्पोरोफाइट बना रहे हैं, या, या जाइगोट की माइटोसिस स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद बनाएंगे। तो ये जो लाइफ साइकिल है ये हेट्रोस्पोरस की, वाई हेट्रोस्पोरस, स्पोर्स का साइज अलग है। अब यहां पर बेटा सोचने की बात ये है, ये जो हमने साइज अलग किया है इसका कुछ स्पेसिफिक रीजन है। इसका हमारे पास क्या है, कुछ स्पेसिफिक रीजन है, ऐसे नहीं साइज अलग किया हमने। रीजन ये था कि छोटे साइज का स्पोर मेल गैमेटोफाइट बनाए और बड़े साइज का स्पोर फीमेल गैमेटोफाइट बनाए। एक बार मैं चाहूंगा कि एक बार लाइफ साइकिल आपके लिए समराइज करूं ताकि चीजें आपको और ज्यादा क्लियर हो, क्योंकि होता क्या है एनसीईआरटी ने बहुत अच्छे से लिखा है इसको, थोड़ा सा बच्चों को प्रॉब्लम होती है तो वो हम देख लेते हैं। स्पोरोफाइट टू एन, हम बात कर रहे हैं मेन प्लांट की, जैसे कि सिलेजिनेला, क्योंकि साल्विनिया और सिलेजिनेला वही हेट्रोस्पोरस हैं। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, सिलेजिनेला की, है ना, सिलेजिनेला की। स्पोरोफाइट स्टेज से हमने क्या किया बेटा, आ, इस पे कोन बनाया है ना, स्पोरोफाइट स्टेज पे हमने क्या बनाया है, कोन। तो इस पे हमने बेटा कोन बना दिया, कोन, कोन टू एन है। उस कोन पर हमारे पास दो टाइप के स्पोरेंजिया बने हैं। कोन में दो टाइप के स्पोरेंजिया हैं, एक माइक्रोस्पोरेंजिया है मतलब छोटा स्पोरेंजिया और एक मेगा स्पोरेंजिया, या, या हम बोलेंगे मैक्रोस्पोरेंजिया, है ना, मेगा स्पोरेंजिया लिख देते हैं। स्पोरेंजिया अलग अलग है, पर ये वो स्पोरेंजिया नहीं है जो जिम्नो एंजियो में होता है, उनमें एक डिफरेंस होता है, ठीक है। इससे मेरे पास क्या बना, इससे मेरे पास बने माइक्रोस्पोर। माइक्रोस्पोर कैसे हैं? हैप्लॉइड। माइक्रोस्पोरेंजिया मेरे पास टू एन है, ये भी टू एन है। माइक्रोस्पोर बेटा ने बना दिया ये, है ना, क्या बना दिया? मेल गैमेटोफाइट। क्या बना दिया बेटा? प्रोथैलस। प्रोथैलस जिसको आप क्या बोल रहे हो यहां पर, मेल गैमेटोफाइट, क्योंकि वो फ्री लिविंग था। याद करो वो क्या था हमारे पास, फ्री लिविंग था। ये वाला फ्री लिविंग हुआ, ठीक है। मेगास्पोरेंजिया से मेरे पास क्या बनेगा, बड़े साइज के स्पोर, ठीक है, जिसे आप मैक्रोस्पोर बोलोगे। और मैक्रोस्पोर जो बना रहा है वो फीमेल गैमेटोफाइट बना रहा है। बट ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है ये फ्री लिविंग नहीं है, ये फीमेल गैमेटोफाइट एन है, ये भी एन है बेटा, क्योंकि स्पोर से बन रहे हैं। यहां क्या कर रहे हो आप, माइटोसिस। किसकी माइटोसिस? स्पोर की। तो स्पोर की माइटोसिस कर रहे हो आप, तो फीमेल गैमेटोफाइट एन हो गया। इससे मेरे पास क्या हुआ बेटा, इससे मेरे पास क्या बना, ध्यान से सुनो, ये वाला डिपेंडेंट है। किस पे डिपेंडेंट है? Dependent on sporophyte. स्पोरोफाइट मतलब कोन, कोन पर है ये बेटा, कोन पर है, है ना। स्पोरोफाइट मतलब कोन पर डिपेंडेंट है। और यहां से मैं क्या करूंगा, इसको ले जाकर फर्टिलाइजेशन करूंगा, ठीक है। तो मेरे पास ये सिचुएशन है कि जो कोन है, जो स्पोरोफाइट है, दिस इज स्पोरोफाइट, उसके ऊपर हमारे पास क्या है जिसे हम कोन कह रहे हैं, उसके ऊपर मेरे पास ये फीमेल गैमेटोफाइट है। और फीमेल गैमेटोफाइट में अब मेरे पास क्या बन चुका है, जाइगोट। क्या बन चुका है, जाइगोट। तो जाइगोट आपको यहां पर यह समझना है कि first time this gametophyte depend on sporophyte, ऐसा हुआ था क्योंकि जो स्पोर था वो फ्री लिविंग नहीं गया, वो बाहर नहीं आया। तो हम लिख सकते हैं इस बात को बेटा कि first time, first time in nature sporophyte, sorry gametophyte depend on sporophyte. Gametophyte किस पर डिपेंड हुआ? डिपेंड ऑन स्पोरोफाइट, है ना। स्पोरोफाइट पर गैमेटोफाइट हमारे पास फर्स्ट टाइम डिपेंड हुआ, ठीक है। फर्स्ट टाइम स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड हुआ, ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ बेटा। ऐसा हमारे पास क्या हुआ, फर्स्ट टाइम हुआ कि स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड हुआ। ये चीज समझ आ गई आपको, क्लियर है। अब क्या होगा, जो जाइगोट है जाइगोट है, वो जाइगोट की माइटोसिस से मैं ये बना दूंगा, ठीक है, क्या, स्पोरोफाइट स्टेज। तो हेटेरोस्पोरस में अलग-अलग साइज के स्पोर्स हैं। ये हमने क्यों किया है, सीड बनाने की तैयारी है, समझना ध्यान से, वो कैसे है मैं बताऊंगा। पर हेटेरोस्पोरस में आपको ये एक बात समझ आ रही है, वो बात क्या है देखना ध्यान से। हेटेरोस्पोरस में हमने ये पढ़ा है बेटा, देखो इससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा हेटेरोस्पोरस का बेनिफिट क्या है। हेटेरोस्पोरस का हमारे पास बेनिफिट क्या है, क्या फायदा हो रहा है हेटेरोस्पोरस में, मतलब क्या बेनिफिट है ये मैं जानना चाह रहा हूं। हेटेरोस्पोरस होने से क्या कोई बेनिफिट है ये मैं जानना चाह रहा हूं बेटा, ये मैं जानना चाह रहा हूं क्या कोई बेनिफिट है हेटेरोस्पोरस होने से। ध्यान से सुनना, हेटेरोस्पोरस में यही तो पढ़ा हमने कि मेरे पास ये इस तरीके से एक मान लो ये लीफ है, इस पर बना हुआ एक बड़ा स्पोरेंजिया था, यही तो पढ़ा है हमने, ये बड़े साइज का स्पोरेंजिया है जिसे आपने क्या बोला था, लार्ज साइज स्पोरेंजिया कर देते हैं इसे, ठीक है, लार्ज साइज स्पोरेंजिया कह देते हैं। हेटेरोस्पोरस का क्या मीनिंग है अभी देखते हैं, देखो उससे फायदा क्या हुआ। ये लार्ज साइज स्पोरेंजिया है, तो इसमें हमारे पास क्या हुआ था बेटा, ये जो बड़े साइज का स्पोर बना था, लार्ज स्पोर बना था, उस लार्ज स्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट यहीं बना था अंदर। हमने क्या सोचा, ऐसा हमने क्यों करा, ऐसा हमने क्यों करा, समझना इस बात को, हमने ऐसा करा क्यों, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा सीड बनाया कैसे। जैसे मान लो ये कोन है, इस कोन में यहां पर छोटे स्पोरेंजिया थे, यही तो पढ़ा हमने, यहां मान लो छोटे स्पोरेंजिया थे, इस वाले में मैंने क्या किया, ये इस तरीके से ये लीव बनाई, यहां मैंने वो बड़ा स्पोरेंजिया बना दिया जो मैंने यहां बनाया हुआ। ये इसमें क्या हुआ, ये फीमेल गैमेटोफाइट बना। अब ये फीमेल गैमेटोफाइट ग्रीन नहीं होना चाहिए क्योंकि ये अब डिपेंडेंट है, तो ये फीमेल गैमेटोफाइट किससे बना, बड़े स्पोर से, फीमेल गैमेटोफाइट, है ना, क्लियर। और ये क्या है, स्पोरेंजिया है, लार्ज स्पोरेंजिया, ठीक, ये लार्ज स्पोरेंजिया, ये सब चीज डिप्लॉयड है। फीमेल गैमेटोफाइट यहां बनाया, इस पर मैं आर्किगोनियम बनाऊंगा और फिर मेरे पास यहां पर क्या बन जाएगा, जाइगोट। क्या बन जाएगा, जाइगोट। ध्यान से सुनना, मैं जो आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। देखो, अगर ये फीमेल गैमेटोफाइट बाहर होता यहां, ठीक है, और मैं इस पे जाइगोट बनाता तो वो बाहर बनता। यहां पर क्या किया मैंने, इसको इस, इस लार्ज स्पोर को यहां रिटेन कराने का रीजन ये है कि फीमेल गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट के अंदर बने। स्पोरोफाइट मतलब कोन के अंदर बने। मैं रिपीट कर रहा हूं, फीमेल गैमेटोफाइट को स्पोरोफाइट के अंदर बनाने के लिए मैंने ये सब किया। क्यों? क्योंकि फ्यूचर में ये लार्ज स्पोरेंजिया मेरे पास फ्यूचर में can make seed in future. Future में जाकर ये सीड बनाने वाला है। ये सीड कैसे बनाएगा? ये सीड कैसे बनाएगा बेटा? फ्यूचर में जाकर ये सीड बनाएगा। सीड बनाएगा किससे? इससे, इससे सीड बनाएगा। सीड क्या होता है? What is seed? Question मैं पूछूं आपसे, व्हाट इज सीड? सीड क्या होता है बेटा? सीड होता है एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें प्रोटेक्टिव लेयर्स हैं, प्रोटेक्टिव लेयर्स हैं और उसके अंदर नेक्स्ट जनरेशन का एम्ब्रियो है। एम्ब्रियो है नेक्स्ट जनरेशन का, उसे सीड कहते हैं। तो हेट्रोस्पोरस होने से क्या फायदा हुआ था? सीड बनाने की तैयारियां स्टार्ट हुई थी। सीड बनाने के लिए चाहिए क्या कि इस लार्ज स्पोरेंजिया को मैं सीड में कन्वर्ट करूंगा, ये, ये इससे लार्ज स्पोरेंजिया को ही सीड में कन्वर्ट करूंगा। पर उसके लिए जरूरी ये है कि एम्ब्रियो उसके अंदर आए। एम्ब्रियो उसके अंदर कैसे आएगा? नेचर ने क्या सोचा? सोचो, नेचर ने क्या किया कि ये जो मैक्रोस्पोर था बाहर जाके फीमेल गैमेटोफाइट बनाए, इससे अच्छा वो अंदर ही रह जाए। अंदर फीमेल गैमेटोफाइट बनने से जाइगोट भी अंदर बनेगा, और जब जाइगोट अंदर बनेगा एम्ब्रियो अंदर बन जाएगा, यहां पर एम्ब्रियो अंदर ही रह जाएगा और इस चीज को कन्वर्ट कर लेंगे सीड में। तो छोटा और बड़े साइज का स्पोर बनाने का मेन पर्पस ये था कि बड़ा स्पोर वो फीमेल गैमेटोफाइट बनाए जो रिटेन हो स्पोरोफाइट पे, रिटेन हो किस पे? स्पोरेंजिया पे। उससे फायदा ये होगा कि फ्यूचर में जब फर्टिलाइजेशन होगी, फ्यूचर में जब फर्टिलाइजेशन होगी तो एम्ब्रियो इसके अंदर बनेगा। Pteridophyte में नॉर्मली ये बाहर आ जाता है या Pteridophyte में सीड नहीं बनता, सिर्फ तैयारी हुई है सीड बनाने की, जिसे हम कहते हैं precursor of seed habit. Seed मेरे पास जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में बना है। स्पर्म वर्ड का मतलब होता है सीड। तो हम यहां पर यह कह रहे हैं कि Pteridophyte जो आए पहले वो होमोस्पोरस थे, उनमें से कुछ Pteridophyte हेट्रोस्पोरस बन गए और उन्होंने जिम्नोस्पर्म की तरह सीड बनाने की कोशिश की। उन्होंने क्या किया, इस फीमेल गैमेटोफाइट को रिटेन करवाया स्पोरोफाइट पे। उससे फायदा ये होगा कि एम्ब्रियो यहीं बनेगा, क्योंकि अगर ये स्ट्रक्चर यहां है तो फर्टिलाइजेशन अंदर होगी, अगर एम्ब्रियो अंदर बना तो वो स्पोरेंजिया के अंदर आ जाएगा और अगली जनरेशन के लिए क्या बन सकता है, अगली जनरेशन मतलब नेक्स्ट जनरेशन के लिए सीड बन सकता है। तो यहां पर मेरी सिंपल समरी ये है कि हेट्रोस्पोरस Pteridophyte जो थे उनका मेन पर्पस ये था कि फीमेल गैमेटोफाइट को कोन के अंदर रिटेन करा दूं। उससे बेनिफिट ये होगा, उससे बेनिफिट ये होगा कि हम सीड बनाने की तैयारी, प्रिपरेशन कर पाएंगे। कैसे प्रिपरेशन कर पाएंगे? अगर हमने, अगर हमने जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसको यहाँ रिटेन करा लिया तो फर्टिलाइजेशन भी यहीं होगी। इससे क्या होगा, हमारे पास जाइगोट भी यहीं बनेगा, एम्ब्रियो भी यहीं बनेगा। अगर एम्ब्रियो यहाँ बन गया, व्हाट इज एम्ब्रियो? जाइगोट की जब हम माइटोसिस करते हैं, ध्यान से सुनो, जाइगोट की जब हम माइटोसिस करते हैं उससे हमारे पास एक स्टेज बनती है, उसे एम्ब्रियो कहते हैं। तो एम्ब्रियो यहाँ बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, फीमेल गैमेटोफाइट को रिटेन कराना पड़ेगा। किस पे? स्पोरोफाइट पे। फीमेल गैमेटोफाइट को स्पोरोफाइट पे रिटेन कराना पड़ेगा। क्लियर हो गई बात? ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट सुने ध्यान से, नेक्स्ट सुने। अब हम एक चीज समझ पाए बेटा, यहां पर ये चीज समझ पाए कि हेट्रोस्पोरस Pteridophyte क्यों स्पेशल है। मैं लिख रहा हूं कि जो हेट्रोस्पोरस Pteridophyte है, हेट्रोस्पोरस Pteridophyte है, उसने क्या किया, उसने करा क्या है, ध्यान से सुनो, उसने फीमेल गैमेटोफाइट को रिटेन कराया। यही तो बात बता रहा हूं जब से आपको, फीमेल गैमेटोफाइट को डिपेंडेंट बना दिया। क्या बना दिया? डिपेंडेंट बना दिया, डिपेंडेंट और रिटेन करा दिया। किस पे रिटेन करा दिया? ऑन स्पोरोफाइट। उसके बाद क्या होगा, ध्यान से सुनो, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ये होगा कि फीमेल गैमेटोफाइट को डिपेंडेंट और रिटेन करा दिया किस पे? स्पोरोफाइट पे। उसके बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगी, फर्टिलाइजेशन होगी अकर इनसाइड स्पोरेंजिया, वो फर्टिलाइजेशन स्पोरेंजिया के अंदर होगी। क्लियर? वो फर्टिलाइजेशन स्पोरेंजिया के अंदर होगी। ये चीज समझ पा रहे हो? और ये एक तरीके से समहाउ प्रिपरेशन है, प्रिपरेशन फॉर सीड है बेटा, एक तरीके से सीड बनाने की तैयारी की गई है, सीड बनाने की तैयारी की गई है। That is, this is preparation for seed, तभी सीड बन पाएगा। क्लियर है? ठीक है। तो हम क्या करेंगे बेटा, हम एक टॉपिक यहां से उठा लेंगे अब, जिसे हम कहेंगे सीड हैबिट। सीड हैबिट का मतलब है, ध्यान से सुनो, सीड हैबिट का मतलब है सीड की प्रेजेंस और हम कहेंगे सीड की फॉर्मेशन। ध्यान से सुने बेटा, सीड अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सीड किसमें होता है तो आप कहोगे जिम्नो एंजियो में। तो हम लिखेंगे सीड हैबिट, ध्यान से सुने, seed habit present इन, इनमें जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। Pteridophyte में तो तैयारी हुई है सिर्फ, ध्यान से सुने, pteridophyte में तो सिर्फ तैयारी हुई है, इसीलिए एनसीईआरटी कहती है pteridophyte में जो तैयारी हुई है इस वजह से pteridophyte में प्रीकर्सर है सीड हैबिट का। प्रीकर्सर का मतलब होता है पहले, precursor of seed habit, precursor है किसका? सीड हैबिट का। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि सीड बनाने के लिए, सीड के लिए मेरे पास चार प्रिपरेशन कौन सी है, चार प्रिपरेशन कौन सी है, मतलब सीड बनाने के लिए चार रिक्वायरमेंट लिख देते हैं। ध्यान से सुनो बेटा, ध्यान से सुनो। सीड बनाने की फोर रिक्वायरमेंट है, four requirement to make seed, नहीं तो सीड नहीं बनता। सीड बनाने की चार रिक्वायरमेंट है, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कॉन्सेप्ट नॉर्मली नहीं पढ़ाया जाता, इसके बिना समझ नहीं आती है बातें। क्लियर? ध्यान से सुनना बेटा, क्लियर? देखो सबसे पहली रिक्वायरमेंट, सबसे पहली रिक्वायरमेंट है हेट्रोस्पोरस होना। उससे फायदा क्या होगा? हेट्रोस्पोरस होने से क्या फायदा होगा बेटा? इससे ये होगा कि लार्ज स्पोर हमेशा क्या बनाएगा? Large spore always give female gametophyte. ये एक बेनिफिट होगा, फीमेल गैमेटोफाइट देगा लार्ज स्पोर। तो पहली रिक्वायरमेंट हो गई हमारे पास हेट्रोस्पोरस होना, है ना, जो कि pteridophyte में था। दूसरी रिक्वायरमेंट है कि जो फीमेल गैमेटोफाइट बने, फीमेल गैमेटोफाइट बने वो क्या हो? रिटेन हो स्पोरोफाइट पे। रिटेन हो किस पे? स्पोरोफाइट पे। हम बात कर रहे हैं कोन पे। तो आप कहोगे भाई ये भी तो हुआ था pteridophyte में। हाँ बिल्कुल हुआ था, ये दोनों pteridophyte में होते हैं। तीसरी रिक्वायरमेंट, थर्ड रिक्वायरमेंट ध्यान से सुने, थर्ड रिक्वायरमेंट है कि जो हमने कोन पर ये लीफ बनाई और ये स्पोरेंजिया बनाया, ये जो स्पोरेंजिया हमने बनाया, मैं कभी नीचे ऊपर बना रहा हूं जस्ट आपको समझाने के लिए, ये मैंने स्पोरेंजिया बनाया। इस स्पोरेंजिया के बाहर मेरे पास कुछ हार्ड लेयर्स बननी चाहिए थी। मान लो ये स्पोरेंजिया है, इस स्पोरेंजिया के बाहर हमारे पास आउटर साइड में, outer side should have, should have Hard integument. Hard integument, integument क्या होती है? एक लेयर हार्ड, जो लेटर क्या बनाएगी? लेटर फॉर्म सीड कोट, जो बाद में क्या बनाएगी? सीड कोट बनाएगी, सीड की हार्ड लेयर बनाएगी। तो जो स्पोरेंजिया है, जो लार्ज स्पोरेंजिया है, उसके बाहर ये इंटेग्यूमेंट होना चाहिए, तभी मेरे पास क्या बनेगा? सीड की हार्ड लेयर बनेगी। तो ये थर्ड रिक्वायरमेंट होगी हार्ड इंटेग्यूमेंट। हार्ड इंटेग्यूमेंट मेरे पास कौन सी रिक्वायरमेंट हो गई बेटा? थर्ड। लेकिन pteridophyte में हार्ड इंटेग्यूमेंट नहीं था, इसीलिए हमने कहा उनमें सीड नहीं बना। फोर्थ रिक्वायरमेंट है कि जो एम्ब्रियो बने, जाइगोट से क्या बने, जाइगोट टू एम्ब्रियो बने, वो क्या हो, अंडरगो हो resting stage. Undergo resting stage का मतलब कुछ देर के लिए डिवाइड करना बंद कर दे। अगर आपको याद हो, सीड को पानी में डालते हैं तब जर्मिनेट करता है, तो सीड का जो एम्ब्रियो है चुपचाप बैठा हुआ है, उसमें इतना खाना होता है कि वो आराम से छोटा प्लांट बना सकता है। तो वो चुप क्यों बैठा हुआ है? ताकि आगे उसको मैं नई नई जगह फैला सकूं, सीड नई नई जगह जा सके। तो ये चार रिक्वायरमेंट है सीड बनाने की। Pteridophyte में पहली दो पूरी हुई, आखिरी दोनों पूरी नहीं हुई। जिम्नो और एंजियो में ये चारों पूरी हुई, इसीलिए उनमें सीड बना। तो हम लिख सकते हैं कि इन pteridophyte, इन pteridophyte हमारे पास only first two requirement, only first two requirement get completed, first two requirement get completed. पहली दो रिक्वायरमेंट हमारे पास क्या हुई? कंप्लीट हुई। ध्यान से सुन लो, पहली दो रिक्वायरमेंट हमारे पास क्या हुई? कंप्लीट हुई, बाद की कंप्लीट नहीं हुई। इसीलिए एनसीईआरटी की वो लाइन है कि they are precursor of seed habit. Precursor का मतलब होता है बेटा कि एक तरीके से सीड बनाने की तैयारी हुई है, सीड बना नहीं। तो प्रीकर्सर ऑफ सीड हैबिट कहते हैं किसको? Pteridophyte को। तो pteridophyte में सीड बनाने की तैयारी हुई है, सीड बना नहीं, सीड बनने की सिर्फ तैयारी हुई है। सिर्फ क्या हुई है? तैयारी हुई है। सीड किसमें बना? जिम्नो और एंजियो में। ये देख लो, हेट्रोस्पोरस था pteridophyte, फीमेल गैमेटोफाइट भी रिटेन हुआ। ये दोनों चीजें नहीं हो पाई, मतलब एक हार्ड लेयर नहीं आई उस मेगास्पोरेंजिया के बाहर जो बाद में सीड कोट बनाती, इसीलिए सीड नहीं बना। बेटा सीड हैबिट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको आपको आना चाहिए। अब हम क्या कर सकते हैं बेटा, अगर आपसे पूछा जाए इन plant kingdom कौन से हेट्रोस्पोरस हैं, ये सारे हेट्रोस्पोरस होते हैं। हम लिखते हैं सम pteridophyte, जिसमें आएगा कौन?
साल्विनिया और सिलेजिनेला। जिम्नोस्पर्म में भी हेट्रोस्पोरस होगा ही, क्योंकि उसमें सीड होते हैं। सीड होने के लिए हेट्रोस्पोरस होना कंपलसरी है। एंजियोस्पर्म, तो ये बेटा हमारे पास हेट्रोस्पोरस होते हैं, ठीक है, क्लियर, ये चीज समझ आ रही है। अब मेरे पास आपको क्या करना है, आपके पास बेटा pteridophyte की चार क्लासेस गिवन है। pteridophyte की आपके पास फोर क्लासेस गिवन है, ठीक है। उसमें से एक है फर्न की क्लास। फर्न मतलब एक फर्न की क्लास है जिसका नाम है टेरोप्सिडा, ठीक है। दूसरी हमारे पास है लाइकोप्सिडा। क्लासेस हैं बेटा, क्लासेस का सफिक्स ऑप्सिडा होता है। फिर है हमारे पास फेनोप्सिडा, ठीक है, और एक है हमारे पास साइलोप्सिडा, ठीक है, क्लियर। अब इसके एग्जाम्पल्स दे रखे हैं एनसीईआरटी में। टेरोप्सिडा में फर्न आते हैं, फर्न में आएगा टेरिस, ये सारे फर्न ग्रुप माने जाते हैं। ड्रायोप्टेरिस, एडिएंटम, एडिएंटम, एक ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में लिखा ओफियोग्लोसम। एक फर्न है बेटा जो पानी में होता है और उसको बायो फर्टिलाइजर कहते हैं, अजोला। ये पानी में मिलने वाला फर्न है, एक्वेटिक फर्न है बेटा अजोला। इसके अलावा आप एक और नाम याद कर लें, साल्विनिया फर्न होता है बेटा, पर वो हेट्रोस्पोरस है, मैक्सिमम होमोस्पोरस होते हैं। लाइकोप्सिडा में एक एग्जांपल आएगा लाइकोपोडियम, ये सारे जीनस हैं। और सिलेजिनेला, सिलेजिनेला हेट्रोस्पोरस है, ठीक है। स्फेनोप्सिडा में आएगा इक्विसीटम, जिसे हॉर्स टेल कहते हैं। साइलोप्सिडा में आएगा साइलोटम। तो ये एग्जाम्पल हो गए बेटा जो आपको याद करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो आता है वो एग्जाम्पल बेस्ड आता है। तो ये जीनस आपको याद करने हैं प्रॉपरली जो एनसीईआरटी में मेंशन है। ये क्लासेस हैं, ऑप्सिडा जो होता है सफिक्स होता है क्लास का, जैसे किंगडम, फाइलम, क्लास, तो ये चारों क्लासेस हैं। क्लियर, ये चीज समझ आ रही है? तो आपका बेटा pteridophyte टॉपिक कंप्लीट होता है। हमने प्लान किया था जिम्नो को भी करने का, तो उसको नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे लाइफ साइकिल के साथ। नेक्स्ट हम लोग क्या देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको आने चाहिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन है हमारे पास, ये तो 2020 का क्वेश्चन है बेटा, नीट का 20 में आया था। इसमें से सिंगल सेल algae पूछा है ना, इसमें सिंगल सेल algae पूछा है। आप क्वेश्चन देख सकते हैं, एक दो हम देख लेते हैं। यूनिसेलुलर algae पूछा है, तो ग्रेसिलेरिया रेड algae है। रेड algae में मल्टी सेलुलर होता है बेटा, ये दोनों रेड algae. देखो मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, मैंने रेड algae के फीचर याद किए हुए हैं, उनके एग्जाम्पल पता है। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यूनिसेलुलर algae खोज रहा हूं, एग्जाम्पल देख के बता रहा हूं ये रेड algae है, ये नहीं हो सकता। एनाबीना साइनोबैक्टीरिया है।
ठीक है, चलो ये सिंगल सेल है, हो भी सकता है, लेकिन वॉल्वॉक्स कॉलोनियल है, इसलिए ये आंसर नहीं होगा। तो आंसर ये होगा क्लोरेला और स्पिरुलिना। ठीक है, लेमिनेरिया और सारगेसम बेटा ब्राउन algae हैं और दोनों मल्टी सेलुलर हैं। ठीक है, क्लियर है ये चीज बेटा? तो आंसर थर्ड आ जाएगा इसका। नेक्स्ट हमारे पास है आइसोगैमस कंडीशन। याद करो मैंने बोला था कि ये क्वेश्चन बहुत पूछता है, आइसोगैमस और नॉन फ्लैजिलेटेड मतलब नॉन मोटाइल। इसका मैंने कहा था कई बार नीट में आया हुआ है, एग्जाम्पल रहता है spirogyra, isogamous non motile. Clear. उसके बाद नेक्स्ट है बेटा हमारे पास एक क्वेश्चन और है। देखो pteridophyte के लिए पूछा है इसने, देखो इसमें से करेक्ट पूछा है, है ना। तो pteridophyte gametophyte has protonemal stage, protonema तो ठीक है लेकिन लीफी नहीं है ना, ये गलत है। ठीक है, pteridophyte में प्रोटोनी नहीं, प्रोटोनीमा नहीं है बेटा, प्रोथैलस होता है, गलत हो गया ना, ये प्रोथैलस होता है। In gymnosperm free female gametophyte is free living. अगर आपको ये अभी हमने करा नहीं है पर मैं बता देता हूं, क्योंकि जिम्नोस्पर्म में सीड होते हैं तो फीमेल गैमेटोफाइट तो डिपेंडेंट होना चाहिए, इसलिए ये भी गलत है। एंथ्रीडियोफोर एंड आर्कीगोनियोफोर, ये स्ट्रक्चर मेरे पास किस पे है? मार्केंशिया में। मार्केंशिया कहां है बेटा? ब्रायोफाइट में। ये करा था हमने नाम। ओरिजिन ऑफ सीड हैबिट देख रहे हो, can be traced in pteridophyte, सही है ना। ओरिजिन pteridophyte में हुआ है, ओरिजिन हुआ है, बना नहीं है, सिर्फ प्रिकर्सर है, ओरिजिन बोल सकते हैं, ओरिजिन ये अभी से किया हमने। अब देखो ये मुझे नहीं पता, अभी पढ़ना है मुझे। साल्विनिया हेट्रोस्पोरस सही है, इक्विसिटम होमोस्पोरस ठीक है, पाइनस और साइकस वाली चीज हम पढ़ेंगे अभी, आपको पढ़ाया जाएगा। पाइनस बाइसेक्सुअल होता है, ये पढ़ाया जाएगा, अभी आगे जाएंगे, पर ये दोनों आपको समझ आ जाना चाहिए। आंसर उसका बेटा ये है, ऑल्दो डी पर समझने के लिए साल्विनिया और इक्विसिटम आप कर सकते हैं। साल्विनिया क्या था आपका? हेट्रोस्पोरस, इक्विसिटम मुझे नहीं पता, पर मैंने कहा ना मोस्ट pteridophyte क्या है? होमोस्पोरस है। ठीक है, तो इक्विसिटम होमोस्पोरस है। ये एक क्वेश्चन कर सकते हैं। गैमेटोफाइट इज नॉट इंडिपेंडेंट, मतलब dependent gametophyte, dependent gametophyte, not independent मतलब डिपेंडेंट गैमेटोफाइट। मुझे यहां पर क्या चाहिए बेटा, ध्यान से सुनो, डिपेंडेंट गैमेटोफाइट चाहिए। देखो एडिएंटम फर्न है, फर्न होमोस्पोरस है अगर बहुत सारे, ठीक है, साल्विनिया को छोड़ के, तो इसमें गैमेटोफाइट फ्री लिविंग होगा। मार्केंशिया में गैमेटोफाइट फ्री लिविंग है, ब्रायोफाइट है ना ये दोनों, पॉलीट्राइकम मॉस है, तो इनमें तो गैमेटोफाइट दोनों में क्या है बेटा, फ्री लिविंग है। ठीक है, तो इसका मतलब लास्ट ऑप्शन में ये बच गया। जितना पढ़ा उससे बता रहा हूं, हम पढ़ाएंगे कि पाइनस में डिपेंडेंट गैमेटोफाइट होता है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आपको करने चाहिए, आपको आने चाहिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे बेटा, नेक्स्ट क्लास में जिम्नोस्पर्म पढ़ेंगे और उसके साथ एंजियोस्पर्म के लाइफ साइकिल को समराइज करेंगे, और एक टॉपिक है लाइफ साइकिल का एनसीईआरटी के लास्ट में, उसको पढ़ेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर, उससे क्वेश्चन आते हैं, उसको डील करेंगे, जनरल फीचर्स पढ़ेंगे। तो काफी कुछ है अभी इस चैप्टर में समझने के लिए। प्योर एनसीईआरटी पढ़ाई है, प्लीज एनसीईआरटी पढ़ना। सीड हैबिट बहुत इंपॉर्टेंट है, pteridophyte में सीड नहीं बना, सीड हैबिट का शुरुआत है, ओरिजिन है। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में और पढ़ेंगे रिमेनिंग टॉपिक।
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।